गुड मॉर्निंग बच्चों, myself Tarachand, team CLC maths. So आज हम लोग नेक्स्ट पेपर देखते हैं हमारा, और ये है आपका major test full syllabus. So इसके क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करते हैं कि किस तरीके से इनका सॉल्यूशन किस टाइप का रहेगा। सो, चलिए बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा one plus sine x plus sine square x plus sine cube x up to infinity, that will be equal to four plus two root three. जहाँ पर uh, जो x है आपका वो कहाँ से है, जीरो से पाई के बीच में है। तो आपको ये बताना है कि x की जो भी पॉसिबल वैल्यूज हो सकती है यहाँ पर वो क्या हो सकती है। सो, देखिए बात करते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो ये एक जो सीरीज है आपके सामने, ये कौन सी सीरीज है, ये एक इनफाइनाइट जीपी है। और इनफाइनाइट जीपी का जो सम का फॉर्मूला होता है हमारे सामने वो क्या होता है, a upon one minus r. So यहाँ पर ए की वैल्यू वन है और आर की वैल्यू कितनी आएगी, साइन एक्स, और ये किसके इक्वल है, that will be equal to four plus two root three. इस जीपी का जो सम है वो four plus two root three के इक्वलेंट है। क्लियर है? तो यहाँ से आपको ये बताना है कि देन वैल्यू ऑफ एक्स क्या होगी। uh, तो हमें इस इक्वेशन को क्या करना है, यहाँ से सॉल्व करना है। तो देखिए इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले इसका रेसिप्रोकल कर दें। तो इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो आएगा one minus sine x will be equal to one upon four minus two root three, one plus four upon two root three. इसके बाद में हम इसको रेशनलाइज करेंगे। तो इसको रेशनलाइज करेंगे तो देखिए कितना आता है, that will be four minus two root three divide by four minus two root three. तो देखिए न्यूमरेटर के अंदर आएगा हमारे सामने one into four minus two root three, so that is four minus two root three and whole divide by, नीचे आएगा आपके पास में a plus b into a minus b, that is a square minus b square, so this will be sixteen minus twelve. तो ये आ जाएगा आपके सामने two minus root three divide by, इसको टू से डिवाइड कर दिया, नीचे फोर आएगा, सो वो बन जाएगा आपके सामने टू। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं। सो आपके सामने आ गया one minus sine x equal to two minus root three by two. तो अगर हम इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करें यहाँ से तो हमें मिलेगा two minus two sine x and that will be equal to two minus root three. इसको आगे फर्दर सॉल्व किया, सो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, माइनस साइन से माइनस साइन कट जाएगा और आपको मिलेगा sine x will be equal to root three by two.
और साइन एक्स की वैल्यू देखिए रूट थ्री बाई टू कब होती है ये आप सब लोगों को पता है। जीरो से पाई के अंदर साइन एक्स की value root three by two दो बार होगी, एक बार आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में और एक बार सेकंड क्वाड्रेंट में। फर्स्ट क्वाड्रेंट में होती है सिक्सटी डिग्री पे और सेकंड क्वाड्रेंट में होगी वन ट्वेंटी डिग्री पे। सो आपका जो आंसर होगा यहाँ पर वो क्या हो जाएगा, पाई पाई थ्री और टू पाई पाई थ्री। सो ये दो पॉसिबल आंसर है इसके, तो इसका फोर्थ ऑप्शन आपका क्या होगा, सही ऑप्शन होगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखिए आपको क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा area of the straight line form by the line x plus y equal to three and the angle bisector of the pair of straight lines. और स्ट्रेट लाइंस क्या है हमारे सामने, x square minus y square plus two y minus one equal to zero. Clear है? तो इनसे आपको ये बताना है कि इनसे जो बाउंडेड जो एरिया होगा उसकी वैल्यू कितनी होगी। सो, चलिए बात करते हैं कि area of the straight line form by the line x plus y equal to three and the angle bisector of the pair of straight lines x square minus y square plus two y minus one equal to zero. So चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इनका एंगल बाइसेक्टर निकालना है। ये जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन दी हुई है तो इसका एंगल बाइसेक्टर क्या आएगा देखिए बात करते हैं। तो आपको मिलेगा यहाँ से x square minus y minus one का होल स्क्वायर। इसमें से अगर आप माइनस साइन कॉमन ले लेंगे तो ये बन जाएगा y माइनस वन का होल स्क्वायर। सो यहाँ से मिलेगा आपको x plus y minus one और साथ में मिलेगा आपको x minus y plus one. तो ये दो स्ट्रेट लाइंस आ गई है। इन दोनों का आपको क्या करना है, एंगल बाइसेक्टर निकालना है। तो एंगल बाइसेक्टर देखिए कैसे निकालते हैं, हमें दोनों एंगल बाइसेक्टर चाहिए तो सीधा हम एंगल बाइसेक्टर निकाल लेते हैं। ठीक है, हमें कुछ भी इसमें और चेंज करने की जरूरत नहीं है। Divide by root two equal to plus minus x minus y plus one divide by root two. देखिए कितना आएगा, रूट टू से रूट टू कट जाएगा आपका। तो जब आप यहाँ पर प्लस साइन यूज करेंगे तो आपको एक इक्वेशन मिलेगी x plus y minus one will be equal to x minus y plus one. तो देखिए x से x कट जाएगा आपका, y को हम इधर ले आए और वन को अगर उस साइड ले जाएं, so two y equal to आ गया आपके सामने टू, सो y की वैल्यू आ गई वन।
ये तब है जब हमारे सामने क्या है, जब हमने प्लस साइन यूज किया। ऐसे ही अगर हम यहाँ से माइनस साइन यूज करें तो देखिए हमें क्या इक्वेशन मिलेगी। माइनस साइन यूज करने पर हमें मिलेगा x plus y minus one will be equal to, ये सारी टर्म माइनस में हो जाएगी, so minus x plus y and minus one will be zero. यहाँ पर देखिए क्या कट रहा है आपका, यहाँ पर आपका y भी कट जाएगा और साथ में आपका वन भी कट जाएगा, क्योंकि इधर भी माइनस वन आ रहा है आपके सामने और उधर भी कितना आ रहा है माइनस वन। तो यहाँ से मिलेगा आपको two x will be equal to zero, means x will be equal to zero. तो ये जो है ये दो आपके एंगल बाइसेक्टर्स है, एक x इक्वल टू जीरो और दूसरा y इक्वल टू वन। अब आगे बात करते हैं कि इनसे जो ट्राइंगल बन रहा है, तीन, दो ये लाइन से हमारे सामने और एक लाइन हमें क्वेश्चन में दी गई है, ठीक है। इन तीनों लाइन से मिलकर के जो ट्राइंगल बन रहा है उसका एरिया क्या होगा। तो पहले देखिए इन दोनों को रिप्रेजेंट कर लेते हैं। X इक्वल टू जीरो आपके सामने ये लाइन है, ठीक है, and y equal to one आपके सामने ये वाली लाइन है, y इक्वल टू वन, और साथ में आपको एक लाइन दी गई है x plus y equal to three. So ये जो लाइन होगी आपके सामने वो ऐसी लाइन होगी जो इधर भी थ्री पे कट करेगी और यहाँ पर भी थ्री पे कट करेगी। तो इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे जीरो कॉमा थ्री, क्योंकि y equal to one line थी तो इसके कोऑर्डिनेट्स है जीरो कॉमा वन। इस वाले पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, तो देखिए यहाँ पर y कोऑर्डिनेट तो वन ही होगा और इस इक्वेशन में जब आप y को वन पुट करोगे तो आपको x की वैल्यू क्या मिल रही है टू, तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट हो जाएंगे टू कॉमा वन। तो एक्चुअली आपको कौन सा एरिया निकालना है, आपको इस वाले ट्राइंगल का ये एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है। और ये एरिया आप देखिए बहुत इजीली निकाल सकते हैं किस तरीके से, क्योंकि आपको इसका बेस भी पता है और आपको इसकी हाइट भी पता है। तो इस ट्राइंगल का जो एरिया होगा डेल्टा, वो कितना हो जाएगा one by two into base into height. Base होगा आपके सामने two minus zero that is two, और हाइट होगी हमारे सामने three minus one that is again two. तो टू से टू कट जाएगा और हमारा आंसर आ जाएगा टू यूनिट स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या है, ये इस ट्राइंगल का हमारे सामने एरिया है और इस तरीके से इसका जो आंसर होगा आपका वो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है। चलिए बात करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। और क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए आपको क्या दिया गया है। यहाँ पर आपको एक परवलय दिया गया है, एक पैराबोला है, ठीक है, y square equal to four x. तो आपको करना क्या है, the locus of the foot of perpendicular drawn from the vertex on a variable tangent to the parabola. देखिए क्या पूछा गया है आपको कि ये कोई एक पैराबोला है, इसके ऊपर कोई भी एक वेरिएबल टेंजेंट है, किसी भी पॉइंट पर उसको टच कर रही है, ठीक है। तो इसका जो वर्टेक्स होगा, इससे इसके ऊपर जब हम फुट ऑफ परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो इस बिंदु P का लोकस क्या होगा ये हमें निकालना है। तो देखिए कैसे निकालते हैं। देखिए जब भी लोकस वाले क्वेश्चंस आते हैं तो जनरली हम क्या करते हैं, दो इक्वेशंस बनाते हैं और यहाँ पर भी हम वही काम करेंगे, ठीक है। सबसे पहला तो इसके पैराबोला के ऊपर एक जनरल पॉइंट में अगर A T square comma two A T ले लूं, ठीक है, तो t इक्वल टू जीरो से आ, क्योंकि ये पॉइंट इस पैराबोला के ऊपर है आपके सामने, इस टेंजेंट की जो इक्वेशन आएगी वो क्या आएगी, t इक्वल टू जीरो से वो आ जाएगी आपके सामने t y will be equal to x plus A T square, ठीक है ना। एक इक्वेशन तो आपकी ये है और दूसरी इक्वेशन बनाएंगे हम एच के का यूज करते हुए। तो देखिए एच के और जीरो जीरो से आपके सामने इस लाइन की स्लोप आ जाएगी, ठीक है। इस लाइन की स्लोप मान लेते हैं कि एम वन है, तो एम वन की वैल्यू कितनी आएगी, k minus zero divide by h minus zero, ठीक है। और k minus zero upon h minus zero अगर इसका इक्वेशन, इसकी स्लोप है तो इसकी जो परपेंडिकुलर लाइन होगी, जो टेंजेंट होगी, उसकी स्लोप कितनी हो जाएगी, अगर मैं इसको एम टू मान लेता हूं तो एम टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, that is minus h upon k. तो यहां से इसका इक्वेशन क्या आ जाएगा, यहां से इसका इक्वेशन आएगा आपके सामने y minus k will be equal to that is minus h upon k into x minus h, ठीक है ना। ये किसका इक्वेशन है, ये भी इसी टेंजेंट का इक्वेशन है जो हमसे क्वेश्चन के अंदर दी गई है। इसको सिंप्लीफाई करें तो k y minus k square will be equal to minus h x plus h square, ठीक है। अब देखिए यहां से इसका अगर हम बात करें इक्वेशन की तो क्या इक्वेशन आ रही है, एच एक्स को इधर ले आए plus k y will be equal to h square plus k square. अब ये जो दोनों इक्वेशन है ये भी आपकी इसी टेंजेंट की इक्वेशन है और ये इक्वेशन भी आपका इसी टेंजेंट का इक्वेशन है जो आपको क्वेश्चन में दिया गया है। तो हमें इन दोनों इक्वेशन से जो पैरामीटर हमें क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ था उसको हटाना है। जिस बिंदु का आपको लोकस चाहिए वो रह सकता है और जो क्वेश्चन में डेटा दिया गया है वो रह सकते हैं। तो इसके बाद में हमें इसमें जो डेटा मिलेंगे वो क्या होंगे देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो इसके अलावा जो पैरामीटर है वो आपका t है, मीन्स इन दोनों इक्वेशन से आपको t को रिमूव करना है और ये दोनों इक्वेशंस क्या है, ये दोनों इक्वेशंस आपके सामने आइडेंटिकल इक्वेशंस है। क्लियर है? सो चलिए बात करते हैं। देखिए इक्वेशन क्या आई थी, देखिए हमारे सामने पहली इक्वेशन थी t y equal to x plus a t square. तो देखिए यहाँ पर जो हमारे सामने y का जो कोएफिशिएंट है वो कितना है t, और नीचे जो y का कोएफिशिएंट है वो कितना है k, इक्वल टू x को इधर ले आए तो देखिए x का कोएफिशिएंट है माइनस वन डिवाइड बाय नीचे x का कोएफिशिएंट कितना है h, and that will be equal to right hand side में आपके सामने कितना है ए टी स्क्वायर और नीचे आपके सामने कितना आ रहा है h square plus k square.
ठीक है, तो ये आपके सामने कंडीशन है, इन कंडीशन से आपको टी को हटाना है। तो देखिए पहली वाली इक्वेशन से आपको टी की वैल्यू मिल जाएगी, that is minus h minus k upon h, ठीक है ना, माइनस के अपॉन एच। और ये टी की वैल्यू हम क्या करेंगे, ये यहाँ से जो रिलेशन मिलेगा उसमें पुट करेंगे, और यहाँ से हमें रिलेशन क्या मिल रहा है, यहाँ से हमें रिलेशन मिल रहा है h square plus k square will be equal to minus h time a t square. इसमें टी की वैल्यू पुट कर दीजिए के अपॉन एच, तो देखिए एक एच आपका इधर आ जाएगा, एक एच कट जाएगा, तो ये बनेगा एच को एक्स से रिप्लेस कर देना, so x upon x into x square plus y square will be equal to, ये एक्स कट चुका था एक और एक इधर आया था, ऊपर आएगा आपके सामने y square, so minus a y square. तो ये जो है आपके सामने उस बिंदु का लोकस है जो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था। और ऐसा कौन सा इक्वेशन है हमारा, ऐसा जो पहला ऑप्शन है वो हमारा क्या है, आंसर दिया गया है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि A B is a double ordinate of the hyperbola such that triangle AOB is an equilateral triangle, then eccentricity of the hyperbola satisfies। ठीक है, देखिए ये एक हाइपरबोला की इक्वेशन है, AOB इसके अंदर कोई एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाया गया है और AB यहाँ पर क्या है, डबल ऑर्डिनेट है। तो आपको बताना है कि इसकी इसेंट्रिसिटी क्या, कौन से रिलेशन को सेटिस्फाई करेगी, इसके बारे में हमें क्या करना है, डिस्कस करना है। सो, चलिए बात करते हैं। सो, सबसे पहले देखिए क्या करेंगे हम, इसका डायग्राम देखते हैं थोड़ा सा। तो इसका जो डायग्राम बनेगा हमारे सामने वो कुछ इस टाइप का बनेगा। ए बी इसके अंदर एक डबल ऑर्डिनेट है, तो कहीं पर भी आप एक डबल ऑर्डिनेट बना लें। डबल ऑर्डिनेट क्या होती है, एक्सिस के परपेंडिकुलर एक लाइन। क्लियर है? और इसको ओरिजिन से जब आप ज्वाइन करोगे तो एक जो ट्राइंगल बन रहा है वो क्या बनेगा, वो आपका एक इक्विलेटरल ट्राइंगल बन रहा है। तो देखिए क्योंकि ये फिगर सिमेट्रिक होता है और इक्विलेटरल ट्राइंगल आपका सिमेट्रिक होता है, तो ये जो एंगल होगा ये कितना होगा, ये एंगल आपका होगा थर्टी डिग्री या कहें पाई पाई सिक्स होगा। क्लियर? और इसकी लेंथ मान लेते हैं कि इक्विलेटरल ट्राइंगल की लेंथ है वो कितनी है, एल है। क्लियर है? तो यहाँ से अगर हम इसके बात करें, इस ट्राइंगल के अंदर ये जो लेंथ है आपके सामने ओ ए और ये आपको जो बी दे रखा था और ये एम दे रखा है। ठीक है, तो अगर हम ए एम और ओ एम के अगर लेंथ की बात करें तो वो क्या होंगे, वो आपके सामने इस पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे उसके इक्वल होंगे, क्योंकि ये क्या है आपके सामने ओरिजिन से इसके ऊपर क्या है, डिस्टेंसेज है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि एक्स बाई एल कितना होगा, तो एक्स इस ट्राइंगल में क्या होगा, देखिए एक्स से आपके सामने ओ एम की लेंथ, सो ये है बेस, और बेस बाई हाइपोटेनियस क्या होता है हमारे सामने, कॉस होता है। So that will be equal to cos thirty degree और that will be equal to root three by two. तो इस तरीके से इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट आएगा वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा आपका root three L divide by two.
क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं। इसके अंदर y कोऑर्डिनेट कितना आएगा, तो y upon L sine theta होगा और साइन थर्टी की वैल्यू वन होती है, सो यहाँ से y की वैल्यू हो जाएगी आपकी L बाई टू, ठीक है ना, y equal to L sine thirty, so L और साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू। अब देखिए ये जो वैल्यूज है आपके सामने, अच्छा यहाँ पर एक L भी रहेगा, ये x और y की वैल्यू है और ये जो पॉइंट है आपका ये हाइपरबोला के ऊपर भी लाई कर रहा है, तो ये हाइपरबोला की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो x कोमा y की ये वैल्यूज आप हाइपरबोला की इक्वेशन में पुट कर दें तो देखिए आपको मिलेगा three L square divide by four A square minus L square by four B square and that will be equal to one. यहां से देखिए बात करते हैं कि एल स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ रही है, तो देखिए यहाँ से एल स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी वो आएगी फोर को उधर मल्टीप्लाई कर दिया, so that is four divide by three upon A square minus one upon B square. अब देखिए क्योंकि ये जो है आपके सामने एल स्क्वायर ये एक पॉजिटिव नंबर होगा हमेशा, और ये पॉजिटिव नंबर कब होगा, जब ये नीचे जो कंडीशन दी गई है ये आपके सामने कैसी हो, पॉजिटिव हो, ठीक है। तो देखिए उसको जब आप पॉजिटिव करते हैं तो देखिए आपको क्या रिलेशन मिल रहा है, so three upon A square minus one upon B square, ये कैसा होना चाहिए, ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। क्यों? क्योंकि एल एल स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होगा और ये फोर पॉजिटिव नंबर है, तो ये पूरी क्वांटिटी पॉजिटिव तभी होगी जब इसका डिनोमिनेटर भी क्या हो, ग्रेटर देन जीरो हो। और यहां से अगर हम बात करें, ठीक है, तो इसको देखिए अगर बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दे तो ये बन जाएगा three by three into B square by A square minus one will be greater than zero. और देखिए बी स्क्वायर इक्वल टू किसके होता है हाइपरबोला के अंदर, बी स्क्वायर इक्वल टू होता है A square into E square minus one. तो बी स्क्वायर की जगह हम पुट कर सकते हैं A square into E square minus one, तो ये बन जाएगा आपका three time E square minus one, और इसको मैं उधर ले गया वन को, तो उधर चला जाएगा आपके सामने वन। तो फाइनली आपको एक इस टाइप का रिलेशन मिलेगा कि E square will be greater than one by three plus one, so E will be greater than four by three का root, that is two by root three. तो आपकी जो इसेंट्रिसिटी होगी इसकी वो क्या होगी, हमेशा टू बाई रूट थ्री से कैसी होगी, ग्रेटर होगी। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है हमारा, ऑप्शन नंबर फोर। देखिए वन बाई वन जो क्वेश्चन में डेटा दिया गया है उसको अप्लाई करें, ठीक है, तो फाइनली आप अपने आंसर तक आएंगे। और यहाँ पर देखिए क्योंकि इसेंट्रिसिटी में रिलेशन निकालना है तो वो कैसे निकलेगा, ठीक है, तो आपको कोई इनइक्वलिटी बनानी पड़ेगी, और इनइक्वलिटी बनाने के लिए आपको ऐसा देखना पड़ेगा कि कुछ पॉजिटिव नेगेटिव टाइप की टर्म बनेगी, ठीक है, और वो इसकी लेंथ से, क्योंकि लेंथ हमेशा पॉजिटिव होती है, तो वहां से आपको ये सारी चीजें एक दूसरे पे क्लिक होनी चाहिए। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आपको, आपको एक फंक्शन दिया गया है और आपको ये बोला गया है कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस होना चाहिए for all x belong to real number, ठीक है ना। एक्स के हर रियल नंबर के लिए कैसा होना चाहिए, कंटिन्यूअस होना चाहिए, ठीक है। किसी भी एक्स के लिए ये डिसकंटिन्यूअस नहीं होना चाहिए। क्लियर? तो देखिए सारे नंबर्स के लिए डिसकंटिन्यूअस कब होगा, तो सबसे पहले तो देखिए क्योंकि यहाँ पर रूट के अंदर एक टर्म है, ठीक है, तो इसको डिफाइंड होने के लिए उसको क्या होना पड़ेगा, उसको होना पड़ेगा आपका ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। क्लियर है? अगर ये ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो कम से कम इसके अंदर जो रूट के अंदर जो नंबर है, ठीक है, उससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। और कोई भी क्वाड्रेटिक जो होती है वो आपकी हमेशा पॉजिटिव कब होती है, जब उसका ग्राफ कैसा हो जाए, एक्स एक्सिस के ऊपर रह जाए। तो एक्सिस की या तो ऐसा बन जाए और या फिर आपका ऐसा भी हो सकता है कि इसके ऊपर मीन्स या तो एक्स एक्सिस को टच कर जाए और साथ में ऐसा भी हो जाए कि वो एक्स एक्सिस के ऊपर रह जाए। और ऐसा तब होगा जब इसका डिस्क्रिमिनेंट क्या होगा आपका, लेस देन और इक्वल टू जीरो। डिस्क्रिमिनेंट को less than equal to zero करोगे तो आपको मिलेगा यहाँ से condition k square minus four will be less than और इक्वल टू जीरो। इसके दो फैक्टर्स बनेंगे, k minus two into k plus two will be less than और इक्वल टू जीरो। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो देखिए हमें k की दो एक इंटरवल मिलेगा कि ये नेगेटिव कब होगा और जीरो कब होगा, तो ये होगा आपका प्लस माइनस प्लस, तो k की वैल्यू माइनस टू से लेकर के प्लस टू के बीच में जब होगी, ठीक है। साथ में ही देखिए इसके अंदर एक कंडीशन और होनी चाहिए, और वो कंडीशन क्या है, क्योंकि इसमें एक फैक्टर आपका डिनोमिनेटर के अंदर भी दिया गया है, तो जो डिनोमिनेटर वाला जो फैक्टर है वो जीरो नहीं होना चाहिए। एक्स स्क्वायर माइनस के जो है वो आपका कैसा होना चाहिए, एक नॉन जीरो नंबर होना चाहिए। क्लियर है? और देखिए कोई भी आपके सामने इस टाइप की जो क्वाड्रेटिक होती है वो आपके सामने नॉन जीरो कब बनती है, जब ये वाली जो क्वांटिटी है ये आपकी कैसी हो जाए, पॉजिटिव हो जाए। क्यों? क्योंकि अगर ये पॉजिटिव हो जाएगी तो एक्स स्क्वायर तो हमेशा पॉजिटिव है, तो और दो पॉजिटिव नंबर का सम जो होता है वो हमेशा कैसा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। तो यहाँ से आपके सामने एक कंडीशन आएगी कि माइनस के जो है वो कैसा होना चाहिए, वो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। क्लियर है? अच्छा, क्या इसकी वैल्यू जीरो के इक्वल हो सकती है? तो जीरो के इक्वल नहीं हो सकती, क्योंकि अगर ये जीरो हो गया, ठीक है, के की वैल्यू जीरो हो गई और साथ में एक्स भी जीरो हो गया, तो दोनों नीचे आपके सामने पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो इस तरीके से आपका जो आंसर होगा वो क्या आएगा, k will be less than zero. So k less than zero होना चाहिए और साथ में k की वैल्यू आपकी माइनस टू से टू के बीच में होनी चाहिए। तो ऐसा ऑप्शन आपका कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर वन होगा। लेकिन यहाँ पर जीरो के ऊपर आपके सामने ओपन इंटरवल आएगा, ठीक है, माइनस टू से जीरो, बट और कोई सा भी ऑप्शन ऐसा यहाँ पर है नहीं जो इसको प्रॉपरली में सेटिस्फाई कर रहा होगा। तो उसके करस्पॉन्डिंग इसका जो आंसर होगा हमारा वो कौन सा होगा, पहला ऑप्शन होगा क्लोज इंटरवल माइनस टू से ओपन इंटरवल जीरो। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि एक रिलेशन दिया गया है और आपको उस रिलेशन के बारे में डिस्कस करना है, ठीक है, कि f of x equal to a b sine x plus b into root over one minus a square cos x plus c, जिसमें मॉड ए की वैल्यू लेस देन वन है और बी आपका ग्रेटर देन जीरो है। तो आपको ये बताना है कि इसमें से कौन कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। क्लियर है? तो सबसे पहले तो देखिए, ऐसा अगर कभी भी कोई भी रिलेशन आता है जिसके अंदर साइन एक्स और कॉस एक्स की टर्म हो और साथ के अंदर उसके अंदर कोई भी कोएफिशिएंट हो, ठीक है, तो उसकी मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है हमारे सामने, root over a square plus b square. ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू होती है और साथ में ही अगर मैं इसके अंदर नेगेटिव साइन लगा देता हूं तो ये उसकी क्या हो जाती है, मिनिमम वैल्यू। यहाँ पर देखिए ए की जगह पर क्या है आपके सामने, ए बी, तो इसको जब मैं कैलकुलेट करूंगा तो ये आएगा a square b square and plus b की जगह पर कितना है, b into one minus a square, तो ये बन जाएगा, इसको मल्टीप्लाई कर देना b square into b square minus a square और इसका क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा। तो देखिए ये इससे कट जाएगा, ए स्क्वायर बी स्क्वायर से a square b square cancel out हो गया। तो आपको यहां से क्या मिलेगा, आपको यहां से मिलेगा रूट ओवर बी स्क्वायर, ठीक है, और बी हमेशा ग्रेटर देन जीरो है, ठीक है, तो इसका जब आप, वैसे तो हम मॉडुलस लगाते हैं लेकिन बी ग्रेटर देन जीरो तो सीधा किसके इक्वल आ जाएगा, बी के इक्वल आ जाएगा। क्लियर है? तो ये इसकी क्या होगी, ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी। तो पहला ऑप्शन आपको दिया गया है कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू आपके सामने बी होगी अगर सी जीरो हो जाए। तो देखिए हमने सिर्फ इस पार्ट की मैक्सिमम वैल्यू निकाली है और इसकी मैक्सिमम वैल्यू बी के इक्वल आ रही है और सी आपको जीरो दिया गया है, तो इसकी जो ऑल ओवर मैक्सिमम वैल्यू होगी वो बी के इक्वल हो जाएगी। तो ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है difference of the maximum and minimum value will be two to be. तो देखिए बात करते हैं, इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो कितनी होगी, पूरे एक्सप्रेशन की अगर हम बात करें जिसमें सी जीरो नहीं होगा तो उस केस में इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी बी प्लस सी, और इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी वो कितनी होगी, मिनिमम वैल्यू में जैसे मैंने बोला था कि यहाँ पर माइनस साइन आएगा तो ये बन जाएगा माइनस बी प्लस सी, ठीक है ना, यहाँ पर माइनस साइन आएगा मिनिमम के लिए और इस माइनस की वजह से सिर्फ ये वाली क्वांटिटी आपकी नेगेटिव में आएगी और सी अभी भी आपका एडिशन में रहेगा क्योंकि सी यहाँ पर आपके साथ आपको ऐड किया गया है। तो इन दोनों ऊपर वाले नंबर और नीचे वाले नंबर का जब डिफरेंस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करने से आपके सामने टू बी आएगा। That means आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो भी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं कि एफ एक्स की वैल्यू सी होगी अगर एक्स आपका माइनस कोस इनवर्स ए के इक्वल है। सो चलिए बात करते हैं, ठीक है, तो इसको मिटा देते हैं, इसका काम कंप्लीट हो गया है।
चलिए बात करते हैं, देखिए सो एफ एक्स की वैल्यू सी होगी अगर x equal to minus cos inverse a. तो देखिए x की जगह पर अगर हम minus cos inverse a put करते हैं तो देखिए कितना आता है, तो ये आएगा a b into sine of minus cos inverse a minus cos inverse कितना दे रखा है ए, और साथ में आपको दे रखा है b into root over one minus a square, और साथ में है आपके सामने कॉस ऑफ एक्स की जगह पर माइनस कॉस इनवर्स ए और साथ में है आपके सामने प्लस सी। तो देखिए sine of minus theta minus sine theta होता है, तो ये बन जाएगा माइनस का ए बी, माइनस साइन बाहर आ जाएगा, और यहाँ से इस क्वांटिटी को जब सिंप्लीफाई करोगे तो साइन कॉस इनवर्स ए है, तो कॉस इनवर्स ए को हम किस में रिप्रेजेंट करेंगे, साइन इनवर्स में करेंगे, तो ये बन जाएगा आपका sine inverse root over one minus a square, ठीक है ना, क्योंकि कॉस थीटा को अगर साइन थीटा में कन्वर्ट करना हो तो क्या फॉर्मूला लगाएंगे, sine square theta plus cos square theta equal to one. और साथ में देखिए cos of minus theta minus cos plus cos theta ही होता है, तो ये प्लस साइन के साथ ही खुलेगा, so b into one minus a square और साथ में cos of cos inverse a a हो जाएगा और साथ में आएगा आपके सामने प्लस सी, क्योंकि आपको दे रखा है कि मॉड ए वन माइनस वन से वन के बीच में है ए, तो ये इसके प्रिंसिपल रेंज में रहेगा और प्रिंसिपल रेंज में किसके इक्वल आ जाएगा, ए के इक्वल आ जाएगा। और वैसे भी देखिए बाहर ट्रिग्नोमेट्री अंदर इनवर्स है, तो उस केस में वैसे भी आपको ज्यादा नहीं सोचना होता है, वो हमेशा एक्स के इक्वल ही होता है। अगर उल्टा होता है तो फिर हमें थोड़ा सोचना होता है कि अंदर वाला आर्ग्यूमेंट क्या होगा। आगे बात करते हैं, ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से मिलेगा आपको माइनस का a b into root over one minus a square. यहाँ से है आपके सामने कितना आया था, यहाँ पर भी देखिए कॉस वाला जो मल्टीप्लीकेशन था उसमें था आपके पास में b into root over one minus a square, clear है। और वहां पर आपके सामने कितना था, अच्छा हाँ, इसको जब सिंप्लीफाई करोगे तो एक ए भी आएगा यहाँ से, है ना, इसको जब सॉल्व करोगे तो एक ए आएगा, तो एक ए बी यहाँ पे रहेगा, तो ये रहेगा a b into one minus a square और साथ में आएगा आपके सामने प्लस सी, क्लियर है। तो इससे ये कट जाएगा और जैसे ये कटेगा तो आपके सामने कितना बचेगा, सी बचेगा। तो ये ऑप्शन भी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि अगर कॉस की value minus of cos inverse a है तो ये सी के इक्वल होगा। देखिए ये अगर सही हो गया आपका तो लास्ट वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि इसमें तो जब हमने यहाँ पर माइनस पुट किया था तो बाहर माइनस साइन आ गया था, लेकिन उसमें प्लस साइन पुट करेंगे तो यहाँ भी प्लस आएगा और यहाँ भी प्लस आएगा, तो ये दोनों टर्म आपस में ऐड होगी और ऐड होगी तो ये कैंसिल आउट नहीं होगी, और कैंसिल आउट नहीं होगी तो ये सिर्फ सी के इक्वल नहीं आएगा, सी प्लस टू टाइम ये टर्म आएगा। That means ये जो फोर्थ ऑप्शन है ये आपका सही नहीं है। तो पहले जो तीन ऑप्शन है आपके इस क्वेश्चन के अंदर, option number one, two and three, ये तीनों ऑप्शन आपके क्या है, करेक्ट आंसर है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपको क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला गया है अच्छा, ये हम कर चुके हैं। चलिए, इसके अंदर आपको बोला गया है कि एक बैग है, ठीक है, आ, जिसके अंदर एक पात्र है जिसमें x सफेद तथा y माइनस एक्स काली गेंदे हैं, ठीक है ना। From an urn containing x white and y minus x black balls, n balls have been lost, then probability of drawing a white ball is. तो देखिए क्या करेंगे, अगर इसमें से हमकी n बॉल लॉस्ट हो जाती है पात्र में से, तो सफेद बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी ये आपको बतानी है। पहला ऑप्शन है before the loss is x upon y, means आपको ये चेक करना है कि अगर कोई भी बॉल अगर आपकी लॉस नहीं होती है तो व्हाइट बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो देखिए सीधा फॉर्मूला लगेगा, टोटल नंबर ऑफ आउटकम, ठीक है, means total number of balls कितनी है, तो वो होगी आपके सामने x plus y minus x. तो टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितनी आ जाएगी, x x कट जाएगा और आपके सामने आ जाएगा y। और साथ में आपको ये देखना है कि इसमें व्हाइट बॉल कितनी है, तो इसमें व्हाइट बॉल कितनी है, तो व्हाइट बॉल है इसके अंदर x, ठीक है। तो जो प्रोबेबिलिटी होगी आपकी वो किसके इक्वल आ जाएगी, probability will be equal to x upon y. और पहला ऑप्शन आपको यही दे रखा है कि इसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो x अपॉन वाई के इक्वल है, दैट मीन्स ये आपका सही ऑप्शन है। अब बात करते हैं, देखिए अगर आपके सामने कोई भी अगर एक बॉल खो जाती है तो खोने के बाद में क्या प्रोबेबिलिटी सेम रहेगी या चेंज होगी। तो देखिए हमें ऐसा लगता है जनरली कि देखिए अगर कि पहले बॉल्स ज्यादा थी और अब उसमें से बॉल आपके सामने खो गई है, लॉस्ट हो गई है, ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी कम होनी चाहिए। लेकिन प्रोबेबिलिटी देखिए उतनी ही आएगी, चाहे आप कितनी भी बॉल उसमें से खो दीजिए, जो इनिशियली आपकी जो प्रोबेबिलिटी थी अभी भी आपकी प्रोबेबिलिटी वही रहेगी। क्यों? क्योंकि हम सबको इक्वल चांस देते हैं। और देखिए हम बिल्कुल प्रोसेस के साथ निकालेंगे और उसके बाद में भी देखिएगा आपका आंसर वही रहेगा, ठीक है। तो मैं एक ऑप्शन कर रहा हूं इसमें से, ठीक है, बाकी दो ऑप्शन आप उसी तरीके से ट्राई कर सकते हैं सारे केस बना करके। तो चलिए बात करते हैं सेकंड ऑप्शन की। अगर एक बॉल खो जाती है तो सबसे पहले तो आपको ये केस देखना पड़ेगा कि आपकी व्हाइट बॉल खोई है या आपकी ब्लैक बॉल खोई है, ठीक है ना, कौन सी बॉल आपकी लॉस्ट हुई है, ठीक है, सबसे पहले आपको इस चीज को देखना पड़ेगा। तो मान लेते हैं कि व्हाइट बॉल लॉस्ट हुई है, तो लॉस्ट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, तो व्हाइट बॉल थी हमारे सामने एक्स और टोटल थी वाई, तो व्हाइट बॉल के लॉस्ट होने की प्रोबेबिलिटी हो गई एक्स अपॉन वाई। और ब्लैक बॉल के लॉस्ट होने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, इसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी y minus x upon total कितनी है y। तो ये तो हो गई कि आपके सामने एक व्हाइट बॉल लॉस्ट हुई है, कितनी, one white ball will be lost. N की वैल्यू हम क्या ले रहे हैं, वन।
अब बात करते हैं कि लॉस्ट होने के बाद में उस बैग में से, ये तो किस चीज की प्रोबेबिलिटी है कि आपकी व्हाइट बॉल लॉस्ट हो गई है। अब बात करते हैं कि अगर व्हाइट बॉल लॉस्ट हो गई है, ठीक है, तो उसके बाद में उस बैग में से व्हाइट बॉल आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। तो देखिए आपकी क्योंकि व्हाइट बॉल लॉस्ट हो चुकी है तो अब आपके सामने जो आगे जो इसके अंदर नंबर ऑफ बॉल्स बची है टोटल वो कितनी है, क्योंकि एक बॉल लॉस्ट हो गई तो टोटल बचेगी वाई माइनस वन, और उसमें से आपकी व्हाइट बॉल चली गई है तो व्हाइट बॉल टोटल एक्स थी, तो अब आपके सामने नंबर ऑफ व्हाइट बॉल्स भी कितनी रहेगी, एक्स माइनस वन रहेगी। क्लियर है। यहाँ पर भी एक बॉल खो चुकी है तो खोने के बाद में बैग के अंदर पीछे कितनी रहेगी लॉस्ट होने के बाद में वाई माइनस वन, और क्योंकि यहाँ पर आपकी ब्लैक बॉल क्या हुई है, वहां से लॉस्ट हुई है, मीन्स व्हाइट बॉल अभी भी उतनी ही है जितनी पहले थी, और व्हाइट बॉल पहले कितनी थी, एक्स थी। यही हुआ है क्वेश्चन में, अकॉर्डिंग टू दी क्वेश्चन आपके सामने ये सिचुएशन बनी है। अब बात करते हैं कि ये टोटल प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो ये दो केस बने हैं और केस हमेशा ऐड होते हैं, आप लोगों को पता होगा पीएनसी एंड प्रोबेबिलिटी के अंदर। तो इन दोनों को अगर हम ऐड करें तो देखिए y upon y minus one आपका कॉमन आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जब हम बात करेंगे तो x ऊपर से कॉमन आ जाएगा, तो पहले वाले पार्ट में है आपके सामने x minus one और दूसरे वाले पार्ट में है हमारे सामने y minus x. तो देखिए x से x कट गया, तो आपके सामने आया यहाँ पर ऊपर x into y minus one और divide by y into y minus one, ठीक है। Y minus one से y minus one cancel out हो गया और यहाँ पर आ जाएगा x upon y। तो अभी भी आपकी जो प्रोबेबिलिटी आ रही है वो किसके इक्वल आ रही है, x upon y के इक्वल आ रही है। That means आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो क्या है, वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। सिमिलरली आप थर्ड और फोर्थ ऑप्शन को देखेंगे, ठीक है, तो वो भी आपके सामने क्या आएगा, वो भी उतना ही आएगा जितना आपके सामने यहाँ पर ऑप्शंस के अंदर दिया गया है। क्यों? क्योंकि इससे इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्वेश्चन पे। एक इसके अंदर लेकिन केस बनाएंगे तो तीन केस बनेंगे। क्यों? आ, तीन केस इसलिए बनेंगे क्योंकि हो सकता है कि दो बॉल जब आपके सामने खोई है तो या तो दोनों वाइट हो सकती है, या एक वाइट और एक ब्लैक हो सकती है, और या फिर आपके सामने दोनों की दोनों ब्लैक हो सकती है, ठीक है। तो पहले तो इनके खोने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी वो निकालनी है आपको, और फिर आपके उस बैग में से जो बॉल आपने निकाली है उसके वाइट होने की प्रोबेबिलिटी क्या है उसके बारे में बात करनी है। क्लियर है? सो चलिए एक पार्ट और डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, फिर फोर्थ पार्ट आप लोग कर लीजिएगा। दोनों व्हाइट होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि दो बॉल खोई, दोनों की दोनों व्हाइट है, तो टोटल आपके सामने एक्स बॉल थी, तो एक्स में से दो व्हाइट बॉल आपकी खो चुकी है, और टोटल कितनी बॉल्स थी, वाई थी, और वो आपके सामने टोटल बॉल थी, और उसमें से दो बॉल खोने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, X C two upon Y C two. Probability में इसका फर्क नहीं पड़ता है कि आपके आइडेंटिकल है डिफरेंट है, सिर्फ हम सिलेक्शन करते हैं, ठीक है। जितने हमारे सामने क्वांटिटीज होती है, तो टोटल वाई बॉल थी उसमें से दो बॉल हमने सेलेक्ट की, और ऊपर टोटल एक्स बॉल थी उसमें से हमने दो बॉल सेलेक्ट की, तो X C two upon Y C two ये इसके खोने की प्रोबेबिलिटी है।
और खोने के बाद में इसमें से व्हाइट बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो अब आपके सामने इसमें टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितनी बचेगी, दो बॉल खो चुकी है तो पीछे y माइनस टू, और उसमें से व्हाइट बॉल कितनी है, क्यों व्हाइट बॉल दो खो चुकी है तो व्हाइट बॉल भी आपके सामने कितनी होगी, x माइनस टू। तो ये हो जाएगा आपका पहला केस। एक व्हाइट और एक ब्लैक है तो एक आपको व्हाइट बॉल सेलेक्ट कर ली और एक आपने ब्लैक बॉल सेलेक्ट कर ली और divide by Y C two. Total तो क्योंकि दो बॉल आपको सेलेक्ट करनी है क्योंकि दो बॉल खो रही है, लेकिन उसमें से एक व्हाइट और एक ब्लैक होने की प्रोबेबिलिटी आपके सामने ये होगी। ये तो खोने की प्रोबेबिलिटी होगी कि आपके सामने एक व्हाइट बॉल खो गई और एक ब्लैक खो गई, और इसके बाद में इनटू, अब उसमें से व्हाइट बॉल आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो क्योंकि इस बार सिर्फ एक ही व्हाइट बॉल खोई है तो अभी अब आपके सामने कितनी व्हाइट बॉल बची हुई है, आपके सामने एक्स माइनस वन बॉल्स बची हुई है, क्योंकि एक रिमूव एक लॉस्ट होने के बाद में पीछे एक्स माइनस वन होगी, और डिवाइड बाई टोटल अभी भी अब आपके सामने क्योंकि दो लॉस्ट हो चुकी है तो वाई माइनस टू होगा। सिमिलरली दोनों ब्लैक होने की क्या हो जाएगा, so y minus x C two divide by total y C two, और क्योंकि अभी इस बार आपके सामने व्हाइट जितनी थी उतनी टोटल बची हुई है तो टोटल आपके पास में एक्स बॉल है और divide by y minus two. आप इन तीनों पार्ट को ऐड कर दीजिए, ठीक है ना, सिंप्लीफाई कर लीजिए, अभी भी आपका जो आंसर आएगा एक्स अपॉन वाई ही आएगा। तो यहाँ पर ये ऑप्शन भी सही होगा और आगे आप चेक करेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर फोर भी क्या होगा, करेक्ट होगा। क्लियर है बच्चों? तो प्रोबेबिलिटी का एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन था, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इसके सॉल्यूशन को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको बोला गया है, आपको एक रिलेशन दिया गया है समीशन के फॉर्मेट में, एक क्या दो रिलेशन दिए गए हैं, और आपको ये बताने हैं कि इसमें से ये जो दोनों समीशन है कौन से नंबर से लेस है और कौन से नंबर से ग्रेटर है। तो देखिए इस टाइप की जो सीरीज वाले जो क्वेश्चंस आते हैं उसको हम कैसे करते हैं, ठीक है। आ, तो ये सारे के सारे आपके पास में डेफिनेट इंटीग्रेशन से होते हैं और इसका एक पूरा पर्टिकुलर प्रोसेस होता है हर टाइप का, ठीक है। और आपको आ, ऐसा नहीं है कि हर चीज को करके देखना पड़ेगा, जो एक पर्टिकुलर प्रोसेस है बस उसको फॉलो कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। कैसे करते हैं देखिए, सबसे पहले क्योंकि दोनों के अंदर देखिए टर्म सेम है, सिर्फ डिफरेंस क्या है कि यहाँ पर वन से एन तक है और यहाँ पर जीरो से एन माइनस वन तक है, ठीक है। नंबर ऑफ टर्म्स जो है एक में जीरो से स्टार्ट हो रही है और एक में वन से स्टार्ट हो रही है। तो क्या प्रोसेस रहता है, इसमें से एक एन को बाहर निकाल लीजिए, वन अपॉन एन, समीशन वाले पार्ट को लिमिट जो भी है, ठीक है, उसके बाद में जो रिमेनिंग पार्ट है उसको लिखिए। तो यहाँ पर बचेगा आर अपॉन एन की पावर कितना रहेगा, दैट इज फोर, प्लस यहाँ पर एक एन कट जाएगा तो ये बचाएगा आर अपॉन एन का होल क्यूब, प्लस यहाँ पर दो एन कट जाएंगे तो ये बन जाएगा आर अपॉन, क्योंकि एक एन को बाहर निकाल चुके तो पीछे आपके पास में फोर बचेंगे, दो कट जाएंगे तो पीछे n square, so r upon n का होल स्क्वायर एंड प्लस आगे आएगा आपके पास में सिर्फ टू, क्योंकि एन की पावर फोर से फोर कट जाएगा, एक एन को हमने बाहर निकाल लिया। अब देखिए डेफिनेट इंटीग्रेशन में जब भी ऐसी टर्म बन जाती है एक वन बाई एन और दूसरी आर बाई एन का फॉर्मेट, तो ये तो बन जाता है आपका dx का फॉर्मेट और ये बन जाता है आपके सामने एक integration x to the power four plus x cube plus x square plus two और बाहर वाला पार्ट है आपका dx। अगर आप इन दोनों केस के अंदर इंटीग्रेशन की लिमिट की बात करेंगे तो जीरो से वन आएगा। लिमिट कैसे निकालते हैं, ठीक है ना, आर बाई एन जो होता है, ठीक है ना, उसके अंदर एक बार हम वन पुट करेंगे, एक बार एन पुट करेंगे और लिमिट एन टेंडिंग टू इसके अंदर लगाएंगे हमारे सामने कि कहाँ तक जा रही है ये सीरीज, ठीक है। एक बार वन पुट करेंगे आर को और एक बार एन पुट करेंगे और limit n tending to infinity पे इसकी लिमिट निकालते हैं। क्लियर है। लेकिन क्योंकि हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें दो अलग अलग जो टर्म दी हुई है उसको कैसे सिंप्लीफाई करना है, तो इसका देखिए क्या प्रोसेस होता है कि यहाँ पर ये आपको सिर्फ ये चेक करना है कि ये जो फंक्शन बना है ये आपका इसका मोनोटोनिसिटी क्या है, ठीक है ना। आपका जो आंसर है वो पूरा का पूरा इस वाले पार्ट पे डिपेंड करेगा और इसकी जो मोनोटोनिसिटी होती है उसी से आपको बिना सोल्व किए ही पता चल जाएगा कि टी एन और एस एन क्या होगा। बस हाँ, आपको ये इंटीग्रेशन जरूर कैलकुलेट करना होगा, लेकिन जैसे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं उसके करस्पॉन्डिंग इसका जो इंटीग्रेशन आएगा अगर आप करके देखेंगे तो 167/60 ही आएगा, क्योंकि चारों ऑप्शन में यही दे रखा है और आप चाहो तो करके देख सकते हैं 167/60। लेकिन यहाँ पर देखिए इसका आंसर देंगे कैसे, ठीक है ना, वो इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो अगर हम इसको एक फंक्शन मान लें और इस फंक्शन का अगर डिफ्रेंशिएशन करें तो हमें क्या मिलेगा, देखिए हमें मिलेगा four x cube plus three x square and plus two x, ठीक है, three x square plus two x. तो यहाँ से एक एक्स तो कॉमन आ जाएगा और जो रिमेनिंग जो पार्ट है, ठीक है, उसके बारे में जब हम बात करेंगे, और वैसे भी एक्स हमारा जीरो से वन के बीच में है इसकी लिमिट, ठीक है, तो ये जो क्वाड्रेटिक है इसका डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव है, तो ये जो एफ डैश एक्स है ये हमेशा कैसा है, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो है, और एफ डैश एक्स अगर हमेशा greater than equal to zero होता है तो उस केस में फंक्शन हमारा कैसा होता है, इंक्रीजिंग। तो हमें ये चीज क्यों निकालनी होती है, क्योंकि इसी से हमारा जो पूरा का पूरा जो क्वेश्चन है ना वो सॉल्व होगा। कैसे, अब हमें ये पता चल गया कि हमारा ये जो फंक्शन है ना ये इस टाइप का इंक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है, मान लेते हैं कि इस टाइप का इसका ग्राफ है, ठीक है ना, एक जनरल ग्राफ। तो देखिए जब आप लिमिट जीरो से स्टार्ट करोगे ना, तो क्योंकि इसका जो एरिया जो बनेगा ना वो इस टाइप के छोटे छोटे रेक्टेंगल्स बनेंगे, एक रेक्टेंगल ऐसा बनेगा, एक रेक्टेंगल ऐसा बनेगा, ठीक है ना, फिर ऊपर जाएंगे, फिर ऐसा बनेगा, फिर इस टाइप का बनेगा। तो देखिए ये जो एरिया जब इस टाइप का आप रेक्टेंगल बनाएंगे, जब जीरो से स्टार्ट करेंगे, क्लियर है, तो आपके सामने क्या होगा, ये जो ग्राफ है ना इससे ये एरिया क्या होगा, थोड़ा सा कम होगा, क्योंकि यहाँ पर आपके पास में कुछ छोटा सा पार्ट देखिए ये बच जाएगा, ठीक है ना। ये वाला जो पार्ट है यहाँ पर, यहाँ पर ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट है, क्योंकि इसका जो, अ, इंटीग्रेशन जब कर रहे हो तो, तो आप इस ग्राफ का इंटीग्रेशन कर रहे हो तो पूरा एरिया आएगा, लेकिन जब आप इस लिमिट की बात करेंगे तो आपके सामने ये वाला पार्ट बच जाएगा। और ये कौन सा पार्ट है, जब आप क्या कर रहे हो, रेक्टेंगल को कहाँ से स्टार्ट कर रहे हो, जीरो से स्टार्ट कर रहे हो, मीन्स इस वाले ग्राफ से कट कर रहा है वहाँ से स्टार्ट कर रहे हो। That means ये वाला जो केस होता है जब जीरो से लेकर के एन माइनस वन तक, तो इसका जो एरिया होगा वो क्या होगा, वो इस ग्राफ के एरिया से कम होगा, मीन्स 167 बाई 60 से क्या हो जाएगा आपका, लेस हो जाएगा। क्लियर है। ऐसे जब दूसरे वाला केस देखेंगे आप तो दूसरे वाले केस के अंदर देखिए क्या होगा। दूसरे वाले केस के अंदर क्योंकि आपको 1 से स्टार्ट करना है तो जीरो से ना करके आप 1 से स्टार्ट जब करेंगे, ठीक है, तो 1 से देखिए क्या होगा, 1 से आपके सामने ये जो ग्राफ बनेगा, ठीक है, ये यहाँ से शुरू होगा और इधर रेक्टेंगल बनेगा, तो ऐसा रेक्टेंगल बनेगा। फिर 2 पर रेक्टेंगल बनाएँगे तो ऐसा रेक्टेंगल बनेगा, फिर 3 पे रेक्टेंगल बनाएँगे तो ऐसा रेक्टेंगल बनेगा। तो इस बार जो एरिया आएगा आपके सामने, इन रेक्टेंगल्स का एरिया जब बना, आप बात करेंगे तो ये जो एरिया होगा ये देखिए थोड़ा ज्यादा हो जाएगा ग्राफ से, एक पार्ट जैसे यहाँ ऐड होगा, एक यहाँ ऐड होगा, यहाँ पर ये थोड़ा थोड़ा ऐड हो रहा है, ठीक है। तो ये जो आपका एरिया आ रहा था, जो फंक्शन से जो एरिया आ रहा था उससे ज्यादा दिखाई दे रहा है, और ये तब होगा जब एस एन के अंदर, क्योंकि 1 से स्टार्ट हो रहा है हमारे पास में, जो पहले वाला एस एन है उसमें 1 से स्टार्ट हो रहा है, सो एस एन की जो वैल्यू होगी वो 167 बाई 60 से ग्रेटर होगी। ये 167 बाई 60 कैसे आया, ये इसका इंटीग्रेशन है। क्लियर है। लेकिन क्या हमेशा ऐसा ही होगा, जब 1 से स्टार्ट होगी तो ज्यादा होगा और जब 0 से स्टार्ट होगी तो कम होगा? तो हमेशा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये तब है जब हमारा फंक्शन कैसा है, इंक्रीजिंग। इसीलिए हमने यहाँ पर पहले इसकी मोनोटोनिसिटी चेक की थी कि फंक्शन आपका इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग। जिस इंटरवल में आपको इंटीग्रेट करना है उसमें आपको उसकी मोनोटोनिसिटी पर इसका पार्ट पूरा का पूरा डिपेंड करेगा। क्लियर है बच्चों? तो ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन होता है एक डेफिनेट इंटीग्रेशन का, ठीक है। और ये इसकी पूरी अप्रोच रहती है। आप उसकी मोनोटोनिसिटी चेक करें, मोनोटोनिसिटी के बाद में अगर, अ, लिमिट 0 से स्टार्ट हो रही है, फंक्शन इंक्रीजिंग है तो कम होगा, और 1 से स्टार्ट हो रही है तो ज्यादा होगा। अगर फंक्शन की मोनोटोनिसिटी चेंज हो जाती है, डिक्रीजिंग हो जाता है तो उल्टा होगा, 0 से स्टार्ट होने वाले का ज्यादा होगा और 1 से स्टार्ट होने वाले का लिमिट जिसका होगा कम होगा। और लिमिट हमेशा यही होती है, एडवांस में क्वेश्चंस आते हैं इसके ऊपर, या तो 0 से स्टार्ट होता है या 1 से स्टार्ट होता है। बट अगर कोई दूसरी लिमिट भी दी गई है तो आप उसमें भी एनालिसिस कर सकते हो, क्योंकि अप्रोच आपकी करने की हमेशा यही रहने वाली है। क्लियर है? तो देखिए आप लोग इसको, आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 है हमारा, और उसके अंदर देखिए हमें क्या दिया गया है, P and Q be the integers, let A and B the roots of this equation, uh, where A and B if n will be equal to 0 1 2 3 up to so on.
एंड साथ में आपको दे रखा है a n will be equal to p a to the power n plus q b to the power n where n belong to zero one two three and so on, then the value of a nine is equal to, ठीक है ना, एन की वैल्यू जीरो वन टू से लेकर के नाइन तक है, तो आपको बताना है कि ए नाइन की वैल्यू इसमें से किस ऑप्शन के इक्वल है। तो देखिए आपको ए नाइन पूछा है और option A seven, A eight, A six में से दिए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको हमेशा एक रिकर्सिव रिलेशन निकालना होता है, और रिकर्सिव रिलेशन कैसे निकालेंगे, आपको जो ये रिलेशन दिया गया है that will be equal to a n, और ये किसके इक्वल है, a n will be equal to p and q be the integers and let a and b the roots of the equation, ठीक है ना, ए और बी इसके रूट्स है, और साथ में आपको ए एन जो दिया गया है वो क्या है, आ, वो इसके इक्वल है, a n will be equal to p a to the power n plus q into b to the power n. तो देखिए रिकर्सिव रिलेशन कैसे निकालेंगे हम लोग, क्योंकि हमें क्वाड्रेटिक दी हुई है और क्वाड्रेटिक के अंदर हमारे को कांस्टेंट टर्म होती है, x का कोएफिशिएंट होता है, x स्क्वायर का कोएफिशिएंट होता है, ठीक है। तो हम इसके अंदर कुछ टू के डिफरेंस के अंदर इस तरीके से रिप्लेस करके और इसको एक नई टर्म बनाते हैं, देखते हैं कितना आएगा। तो मैं n को रिप्लेस कर रहा हूँ ए एन प्लस टू, मैं n प्लस टू से ही क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि क्वाड्रेटिक के अंदर मेरे पास तीन ही टाइप की टर्म होती है, तो जब मैं वापस रिप्लेसमेंट करूंगा तो स्क्वायर को जैसे लीनियर में या कांस्टेंट में कन्वर्ट कर सकता हूँ। ऐसे आप n प्लस वन में चाहो तो निकाल के चेक कर सकते हो, बट मैं यहाँ पर n प्लस टू रिप्लेस करके और देख रहा हूँ, देखिए कितना आ रहा है। तो यहाँ से आएगा p time a to the power n plus two plus q time b to the power n plus two. अब देखिए p time a to the power n और साथ में आएगा ए स्क्वायर, और ए स्क्वायर को देखिए क्योंकि ए और बी इसके रूट्स है तो ए स्क्वायर को आप क्या लिख सकते हो, ए स्क्वायर को लिख सकते हो टू ए माइनस थ्री। और इसीलिए मैंने इसमें एन प्लस टू पुट किया था ताकि मैं उसको वापस ए स्क्वायर को एक छोटी टर्म में कन्वर्ट कर सकूं, ताकि वो ए एन प्लस टू के साथ में मेरे को एक नया रिलेशन जनरेट करके दे और वहां से मेरे को मेरा आंसर पता चले। तो ए स्क्वायर की जगह मैंने रिप्लेस कर दिया two a minus three. Similarly मैंने ऐसे ही करूंगा बी के साथ में, so q into b to the power n और बी स्क्वायर को रिप्लेस कर दूंगा टू बी माइनस थ्री के साथ। अब देखो पहले वाली जो टर्म है आपके सामने दोनों साइड से, वहां पर भी टू आ रहा है, यहाँ पर भी टू आ रहा है, तो टू कॉमन आ जाएगा आपका, और साथ में बनेगा p into a to the power n plus one, और साथ में ही आपके सामने दूसरे वाले में बनेगा, क्योंकि ये साइन भी प्लस का है इसके साथ में, तो ये बनेगा q into b to the power n plus one, ठीक है। और साथ में दूसरे वाले जो माइनस वाली जो टर्म है उसमें माइनस थ्री आ रहा है, तो माइनस थ्री को कॉमन लूंगा, तो यहाँ से बनेगा p into a to the power n plus q into b to the power n.
क्लियर है? तो ये आ गया हमारे सामने रिलेशन, ठीक है। अब इस रिलेशन के थ्रू हमें करना है क्या, इसके थ्रू हमें ये देखना है कि ये क्या कोई नई टर्म बन रही है या वही है। तो ये देखिए जैसा ए एन था ना वैसा ही है, इसके अंदर एन की जगह अगर एन प्लस वन पुट कर दूंगा तो ये आ जाएगा, और ये तो आपको बिल्कुल ए एन के जैसा दिखाई दे रहा है। तो देखिए आपको एक रिकर्सिव रिलेशन मिल गया, और रिकर्सिव रिलेशन क्या है, A n plus two will be equal to two time, ये किसके इक्वल है, ए एन प्लस वन के इक्वल, और साथ में आपके सामने कितना आ रहा है, minus three time A n के इक्वल। अब देखिए आप यहाँ से अपने ऑप्शंस चेक कर सकते हो, और हमें कैसे पता चलेगा कि हमें रिकर्सिव रिलेशन निकालना है, क्योंकि देखिए हमें ए नाइन पूछा है और हमें ऑप्शन उससे छोटे के अंदर दिया गया है एट सेवन सिक्स के अंदर। तो ऐसे क्वेश्चन आपके रिकर्सिव रिलेशन से ही बहुत इजीली सॉल्व होते हैं। अब देखिए इसमें बात करते हैं हम लोग, हमारे सामने जो रिलेशन आया था इसके अंदर हमें ए नाइन चाहिए, ठीक है। तो एन की वैल्यू क्या पुट करनी पड़ेगी, सेवन पुट करनी पड़ेगी, तो ए नाइन आ जाएगा आपका किसके equal, two time A eight minus three time A seven. अब देखिए ऐसा आपको कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया I think, ठीक है ना, ए एट और ए सेवन में कोई ऑप्शन है ही नहीं आपका, ठीक है। तो अब इसको आपको आगे फर्दर फिर सिंप्लीफाई करके देखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये तो ऑप्शन दिया हुआ नहीं है। तो फिर अब क्या करें, तो देखिए ये जो नेक्स्ट ऑप्शन है आपका ये सेवन और सिक्स के अंदर है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सेवन वाली टर्म को तो रखते हैं और एट वाली को सेवन और सिक्स में कन्वर्ट करते हैं, क्योंकि हम क्या कर सकते हैं, हम जो भी टर्म है ना उसको दो नीचे में कन्वर्ट कर सकते हैं, और हमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही करना है, तो हम इसको हाथ नहीं लगाएंगे अभी, अभी हम ए एट को करेंगे और वो सेवन और सिक्स में आएगा, और फिर देखते हैं कि ये ऑप्शन आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो चलिए बात करते हैं, ए एट की जगह पुट किया, क्या पुट करेंगे, इसी के अंदर पुट करेंगे, एन की वैल्यू सिक्स, तो सिक्स पुट करेंगे तो ये बन जाएगा देखिए two time a to the power seven minus three time a to the power six. इसको सॉल्व किया तो यहाँ से हमें क्या मिला देखो, और साथ में कितना है minus three time a to the power seven, क्योंकि हमने तो ए की पावर एट को रिप्लेस किया ना, तो वो तो जैसा है वैसा का वैसा रहेगा। तो four time a to the power seven minus three time a to the power seven, तो यहाँ से हमें क्या मिला, यहाँ से हमें मिला four minus three that is a to the power seven, और साथ में two into minus three that is minus six time a to the power six. और ऐसा ऑप्शन है क्या सेवन एंड सिक्स वाला, तो बिल्कुल ऐसा है, तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं एट और सिक्स वाले के अंदर, ठीक है। तो देखिए सेवन वाले को अगर आप कन्वर्ट करने की कोशिश करोगे तो वो जाएगा सिक्स और फाइव के अंदर, सिक्स वाले को कन्वर्ट करने की कोशिश करोगे तो जाएगा फाइव और फोर के अंदर। तो दो डिफरेंट के अंदर आपके सामने इस तरीके से कन्वर्जन नहीं होगा, ठीक है ना, जो भी रहेगा वो कंटिन्यूअस ऑर्डर में रहेगा, तो फोर्थ ऑप्शन नहीं होगा। इधर बात करते हैं, इसके अंदर है आपके सामने सेवन, फाइव और फोर। तो अभी अभी जो रिलेशन आया था उसके अंदर अगर देखिए मैं सिक्स को रिप्लेस करता हूं, तो मैं सिक्स को रिप्लेस करूंगा तो फाइव और फोर में आएगा, तो इस ऑप्शन के आने के चांसेज है। तो चेक करते हैं कि ये सही है या गलत। इसमें क्या करना पड़ेगा आपको, ए सिक्स को रिप्लेस करना पड़ेगा किसके साथ, फाइव और फोर के साथ। तो देखते हैं कितना आएगा, तो हमें मिलेगा देखिए A seven minus six time ए सिक्स निकालना है तो इसमें हमें एन को क्या पुट करना पड़ेगा, फोर पुट करना पड़ेगा। तो यहाँ फोर पुट करेंगे तो ये बनेगा two time a to the power five और साथ में minus three time a to the power four. इसको मल्टीप्लाई किया तो आएगा हमारे सामने a seven minus twelve time a to the power five और plus eighteen time a to the power four. क्या ऐसा ऑप्शन है? तो देखिए बिल्कुल ऐसा है, तो ये ऑप्शन भी आपका सही होगा। क्लियर है बच्चों? आगे बात करते हैं, नेक्स्ट है हमारे सामने, इसके अंदर देखिए ए की पावर एट ही है हमारे सामने और साथ में सेवन और सिक्स आ रहा है। तो वापस देखिए ए की पावर एट वाले को ही करेंगे, तो इस वाले पार्ट को हटा देते हैं और इसी से वापस चेक करते हैं पहले ऑप्शन को। और पहले ऑप्शन में देखिए हमें क्या दिया गया है, देखिए यहाँ पर हमारे सामने कितना था एट और यहाँ पर था सेवन। तो इस बार हमें इसमें चाहिए three time a to the power eight, a nine. तो इसमें पहले तो एक ए की पावर एट को ऐड करते हैं तो ये बन जाएगा three time a to the power eight. ठीक है ना, हमने इसमें क्या किया, एक ए की पावर एट कर, ऐड कर दिया ताकि ये पहली टर्म आ जाए। ऐड किया तो इसको सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा और तो यहाँ पर आएगा माइनस ए की power eight and minus three time a to the power seven. अब रिमेनिंग पार्ट को मेरे को सेवन और सिक्स में कन्वर्ट करना है, मीन सेवन को हाथ नहीं लगाना है, आपको एट वाली को कन्वर्ट करना है, लेकिन एट में इसको कन्वर्ट नहीं करना है क्योंकि three time a to the power eight तो चाहिए। तो इसको तो एज it is रखो और इसको कन्वर्ट कर दो। तो इसको कन्वर्ट करेंगे तो आएगा ए की पावर एट की जगह पे देखिए सिक्स पुट करेंगे तो two time a to the power seven minus three time a to the power six and minus three time a to the power seven आपका एज it is रहेगा। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, देखते हैं कितना आएगा। So three time a to the power eight, seven का कोएफिशिएंट कितना आएगा, माइनस टू यहाँ से है और माइनस थ्री यहाँ से है, so that is minus five time a to the power seven. और इसके बाद में माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, that is three time a to the power six. देखिए पहला ऑप्शन भी बिल्कुल आपका ऐसा है, तो that means ये ऑप्शन भी आपका करेक्ट है। तो वन टू एंड थ्री ये तीनों ऑप्शंस आपके क्या है, सही आंसर है। तो इसके अंदर जो मेन जो काम था वो काम था आपका ये रिकर्सिव रिलेशन निकालना। जैसे ये रिकर्सिव रिलेशन आ जाएगा इसके बाद तो आपको मैनिपुलेशंस करने हैं, ठीक है ना, एट सेवन और सिक्स में कन्वर्जन। तो जैसे जैसे आप इसमें वैल्यूज पुट करेंगे आपको सारे ऑप्शंस दिखाई दे जाएंगे। क्लियर है? और ध्यान रखिए इस टाइप के जो क्वेश्चंस आते हैं जिसमें आपको ए नाइन पूछा है और आपको eight seven six means A eight A seven A six में अगर रिलेशंस निकालने हैं तो आप क्वेश्चंस को हमेशा रिकर्सिव के साथ में ही डील करें, ठीक है, ताकि आपका क्वेश्चन इजी सोल्व हो और जल्दी सोल्व हो। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर हमें एक फंक्शन दिया गया है और हमें बताना है कि इस फंक्शन के अंदर कौन सा ऑप्शन सही है। तो सबसे पहले जो आपको रिलेशन दिया गया है तो पहले ऑप्शन को तो आप डायरेक्ट चेक कर सकते हो, ठीक है। इसी के अंदर अगर आपको क्या चाहिए, आपको माइनस फोर चाहिए, तो इसमें आप क्या कर दो, x को माइनस सिक्स से रिप्लेस कर दो। X को जैसे ही माइनस सिक्स से रिप्लेस करेंगे तो ये बनेगा f of two minus six और ये बन जाएगा f of two minus of minus six, तो ये बनेगा एफ ऑफ माइनस फोर और that will be equal to ये बन जाएगा एफ ऑफ एट। और पहला ऑप्शन आपको यही दे रखा है कि ये ऑप्शन क्या सही है, तो बिल्कुल सही है। देखिए मल्टीपल करेक्ट में आपके पास में पार्शियल मार्किंग होती है, कई बार अगर आपको पूरा क्वेश्चन नहीं भी आता है, अगर कोई सिंपल पार्ट है उसमें से एक या दो पार्ट अगर आपको अच्छे से आ रहे हैं तो आप उनको इस तरीके से डील कर सकते हैं। जनरली इसमें पार्शियल मार्किंग रहती है, आपके जितने ऑप्शंस होते हैं उसी के करस्पॉन्डिंग आपकी नंबर्स होते हैं। तो पहला ऑप्शन ने तो आपको बहुत ही ईजिली आप लोगों ने उसके साथ में डील कर चुके हैं। इसके अंदर क्वेश्चन में जो सबसे डिफिकल्ट ऑप्शन है वो आपका दूसरा ही है, या कहे कि थोड़ा सा जिसमें आपको दिमाग लगाना होगा वो सेकंड ऑप्शन है। Minimum number of roots of this equation in zero to four are four, कि इस इक्वेशन के जीरो से फोर के अंदर आपके पास में जो टोटल नंबर ऑफ रूट्स होंगे वो मिनिमम कम से कम चार तो होंगे ही, उससे ज्यादा भी हो सकते हैं। तो देखिए ऐसा क्वेश्चन जब भी आता है कि किसी इंटरवल में रूट्स निकालने हो तो हमारा दिमाग किस चीज पे जाना चाहिए, रोल्स थ्योरम पे, ठीक है। अब लेकिन बात है कि इसमें रोल्स थ्योरम को कैसे अप्लाई करें, तो हमें एफ डबल डैश एक्स के रूट्स चाहिए, तो हम क्या करेंगे, एफ डैश एक्स निकालेंगे और एफ डैश एक्स के लिए इसको एक बार हमने डिफ्रेंशिएशन किया तो हमें मिलेगा f dash of two plus x will be equal to minus time f dash of two minus x. Minus क्यों आया, क्योंकि ये जो फंक्शन है हमारे सामने, ठीक है, टू माइनस एक्स का जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो एक माइनस साइन आएगा, तो इसको इधर ला करके हमने इसको एक नया फंक्शन मान लिया दैट is ji x, और जी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, f dash of two plus x plus f dash of two minus x. अब बात करते हैं, देखिए इसके अंदर जो वैल्यूज हमें दी गई है ना, f dash of one by two, f dash of one और ये जो रिलेशन है, अच्छा ये आपको बोला गया है कि non constant twice derivable function, इसका मतलब ये कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल तो है। अब रोल्स थ्योरम के लिए आपको क्या करना है, आपको देखना है कि कौन कौन सी वैल्यूज इस फंक्शन के लिए सेम आ रही है, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे फॉर एग्जांपल मैंने इसके अंदर x को f dash of two plus x equal to है आपके सामने minus f dash of two minus x, ठीक है। तो अगर मैं x को जीरो पुट कर देता हूं तो यहां से मेरे को क्या मिलेगा, एफ डैश ऑफ टू जो होगा वो कितना हो जाएगा, ठीक है, या सीधा मैं एफ के अंदर ही लगा सकता हूं, ठीक है ना, इसमें लगाने की बजाय, और ये चाहो तो इसके अंदर आप जी ऑफ टू भी निकाल सकते हो, ठीक है। सो जी ऑफ टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जी ऑफ टू की वैल्यू आ जाएगी आपके सामने। इसके अंदर जब पुट करेंगे आप x equal to zero, sorry g of zero, ठीक है, या सीधा एक काम करें, इसको फंक्शन मानने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट भी करें, ठीक है, ताकि सीधा हो जाएगा, क्योंकि हमें वैसे भी क्या चाहिए, एफ डबल डैश एक्स के रूट्स चाहिए, तो नया फंक्शन मानने की रिक्वायरमेंट नहीं है। X equal to zero put किया तो आपको पता चलेगा कि एफ डैश ऑफ टू क्या होगा, जीरो होगा। F dash of two zero है, ये हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि f dash of one by two zero है, और साथ में हमें ये भी दिया हुआ है कि एफ डैश ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो है। तो देखिए हमें एक दो रिलेशंस और मिल जाएंगे। अगर एफ डैश ऑफ जीरो की वैल्यू जीरो है तो अगर मैं इसमें एक्स की वैल्यू माइनस टू पुट करूं तो ये एफ डैश ऑफ जीरो बनेगा और उधर आपके सामने एफ डैश ऑफ फोर बनेगा। क्योंकि इसकी वैल्यू जीरो है तो साथ में हमें ये भी पता चलेगा कि f dash of four zero है, और एफ डैश ऑफ फोर जीरो है, साथ में अगर हम वन बाई टू बनाएं किसी एक टर्म को तो इसके अंदर अगर मैं minus three by two put करता हूं तो उधर से सेवन बाई टू आ जाएगा, तो आपको एक नई टर्म और पता चलेगी, that is f dash of seven by two zero है। तो देखिए आपको इतनी सारी वैल्यूज किसी एक फंक्शन के लिए जीरो मिल रही है, तो अगर हम यहाँ पर इंटरवल्स की बात करें तो सबसे छोटा इंटरवल है जैसे जीरो से वन बाई टू, ठीक है, क्योंकि जीरो और वन बाई टू दोनों पर वैल्यू जीरो है। फिर है हमारे सामने वन बाई टू से टू और वन बाई टू से लेकर के वन तक भी है, तो पहले वन बाई टू से वन लिखे, फिर वन से लेकर के टू तक और फिर टू से लेकर के सेवन बाई टू तक, ठीक है, और साथ में एफ डैश ऑफ फोर, ठीक है, I think f dash of four zero नहीं आएगा, ठीक है ना, क्योंकि एक्स की वैल्यू जब माइनस टू पुट करूंगा आ, तो हाँ एफ डैश ऑफ फोर भी जीरो आ रहा है, सो सेवन बाई टू से फोर, ठीक है ना, ये सारे इंटरवल्स हमें मिल रहे हैं, ठीक है ना, जीरो से वन बाई टू, फिर वन बाई टू से लेकर के टू तक, वन बाई टू से लेकर के वन तक, क्योंकि एफ डैश ऑफ वन भी हमारा जीरो है, फिर वन से लेकर के टू तक, वन बाई टू से वन, फिर वन से लेकर के टू, फिर टू से लेकर के सेवन बाई टू और सेवन बाई टू से लेकर के फोर तक, ठीक है। इन सारे पॉइंट्स पर अगर ये फंक्शन जीरो आ रहा है, ठीक है, इसका क्या मीनिंग हुआ, इसका मीनिंग ये हुआ कि इन सब इंटरवल के अंदर कम से कम एक रूट होगा। और यहाँ पर आपको ये बोला गया है कि मिनिमम नंबर ऑफ रूट्स जो इक्वेशन है इसके चार होंगे, ठीक है। तो हमें तो देखिए हर इंटरवल में इसका कम से कम एक रूट होगा, यहाँ पर पांच दिखाई दे रहे हैं, तो मिनिमम नंबर ऑफ रूट्स आपके चार तो इसके अंदर होंगे ही होंगे। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन, और नेक्स्ट ऑप्शन क्या है देखिए हमारा। नेक्स्ट ऑप्शन में आपको एक इंटीग्रेशन है वो कैलकुलेट करना है, और वो इंटीग्रेशन देखिए कैसे करेंगे।
हमारा अभी जो ऑप्शंस आए थे वो पहला और दूसरा ऑप्शंस करेक्ट थे। तो तीसरे ऑप्शन में देखिए, तीसरे ऑप्शन में आपको एक इंटीग्रेशन दे रखा है माइनस पाई पाई फोर से plus pi by four f of two plus x sine x d x, ठीक है। तो ये देखिए, मान लेते हैं कि I one है और इसके अंदर अगर हम किंग्स रूल लगा दे, किंग्स रूल्स कौन सा होता है, जिसके अंदर हम a plus b minus x से रिप्लेस करते हैं, x को a plus b minus x से रिप्लेस करते हैं। तो देखिए ये क्या बनेगा, a minus pi by four b pi by four, तो दोनों का सम तो जीरो होगा, तो एक्चुअली आपका x minus x से रिप्लेस हो जाएगा और आपको यहाँ पर मिलेगा f of two minus x और साथ में आपको मिलेगा sine of minus x into d x, ठीक है ना। x को जब माइनस एक्स से रिप्लेस करोगे तो कुछ ऐसा आ जाएगा। F of two minus x को यहाँ से वापस लिख सकते हो जो आपको रिलेशन दिया गया है क्वेश्चन में, और यहाँ से माइनस साइन बाहर, तो ये बन जाएगा f of two plus x. ये कहाँ से आया, जो आपको इक्वेशन में रिलेशन दिया हुआ है, ये साइन एक्स और ये क्या है डी एक्स, और ये वापस आपका आई ही आ गया, so I one equal to I one, तो यहाँ minus I one, so two I one will be zero, तो यहाँ से I one की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो आ जाएगी। और यही आपको बताना था कि इसकी वैल्यू जीरो है, तो बिल्कुल इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो आ रही है। ऐसे ही लास्ट ऑप्शन को देखेंगे, ठीक है ना। लास्ट ऑप्शन में देखिए हमें क्या दिया गया है, लास्ट ऑप्शन में आपको दिया गया है कि जीरो से टू में एक इंटीग्रेशन है और एक टू से फोर में इंटीग्रेशन है, ठीक है। तो उसको आपको क्या करना है, उसको आपको एक चेक करना है कि ये दोनों इंटीग्रेशन क्या इक्वल है या नहीं है, ठीक है। तो देखिए इनको चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, दोनों की लिमिट को सेम करते हैं और लिमिट को सेम करके देखते हैं कि क्या ये उस इंटीग्रेशन उसके इक्वल आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले तो इसके अंदर आप एक प्रॉपर्टी लगाएं और इसमें प्रॉपर्टी के इसमें रिप्लेसमेंट करें, आप t को रिप्लेस कर दें x प्लस टू से। X प्लस टू से रिप्लेस क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जैसे ही t to हो जाएगा तो x जीरो हो जाएगा हमारा, और जैसे ही t आपके सामने फोर होगा तो x आपका टू हो जाएगा, तो आपकी जो लिमिट इधर है वो उसके इक्वल हो जाएगी। X को x प्लस टी को x प्लस टू से रिप्लेस करेंगे तो ये बन जाएगा f of four minus two two minus x, और साथ में यहाँ पर बन जाएगा five time cos of pi t, t को x प्लस टू पुट करेंगे तो cos two pi plus theta बनेगा, और cos two pi plus theta first quadrant होता है, तो ये वापस आपका five to the power cos pi t ही आ जाएगा, ठीक है ना। इसमें कोई चेंज नहीं हो, पाई एक्स हो जाएगा और डी टी किसके इक्वल आ जाएगा, डी एक्स के इक्वल आ जाएगा। तो आपका ये इंटीग्रेशन आ गया। तो ये देखिए इसकी लिमिट तो सेम हो गई, लेकिन ये इसके इक्वलेंट नहीं आ रहा है। तो एक काम करते हैं, हम इसके अंदर एक बार किंग्स रूल लगा देते हैं, जो लेफ्ट हैंड साइड है एल एच एस, उसमें किंग रूल्स लगा देते हैं, क्योंकि लिमिट तो सेम हो चुकी है, अब देखना है बस सेम है या नहीं। तो इसकी लिमिट भी जीरो से टू है, इसमें किंग्स रूल लगाएंगे तो इसको रिप्लेस करेंगे G A plus B minus x, तो ये बन जाएगा f of Zero plus two minus x, तो, अ, यहाँ वहाँ पर टी है, सो टू माइनस टी कर दीजिए। अगेन यहाँ पर देखिए cos two pi minus theta, fourth quadrant में कॉस पॉजिटिव होता है तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा, so five time cos to the power pi t. अब देखिए दोनों इंटीग्रेशन बिल्कुल सेम है, दोनों के अंदर लिमिट बिल्कुल सेम है, सिर्फ वेरिएबल चेंज है, तो वेरिएबल से कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता है डेफिनेट इंटीग्रेशन में। आप x को वापस t से सब्स्टिट्यूट करिए, आपकी लिमिट चेंज होगी नहीं और वेरिएबल सेम हो जाएगा। तो वेरिएबल अगर डिफरेंट भी है दोनों के अंदर, अगर इंटीग्रेशन और लिमिट सेम है, that means दोनों चीजें क्या है, आइडेंटिकल है। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर फोर भी क्या है यहाँ पर सही ऑप्शन है। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन और next option, next question. Next question के अंदर आपको क्या दिया गया है, इसके चारों ऑप्शन सही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपके पास में एक इंटीग्रेशन, एक, अ, समीशन है देखिए, और क्या है वो समीशन, एक सेकेंड, हाँ, आपको एक टेन इनवर्स के अंदर एक सीरीज है उसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो टेन इनवर्स वाली सीरीज को देखिए, लास्ट जो पेपर्स हुए थे वहां पर भी हम लोगों ने डिस्कस किया था कैसे करते हैं। उसके अंदर एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला होता है, हमें वो बनाना पड़ता है, और वो स्टैंडर्ड फॉर्मूला कैसे बनेगा यहाँ पर देखिए, टेन इनवर्स, पहले ऊपर वाले को हम हाथ नहीं लगाएंगे, उसको बाद में देखेंगे। नीचे एक वन फाइव है, उसमें से एक वन को बाहर ले लिया, पीछे बनेगा n to the power four plus four. इसको परफेक्ट बनाने के लिए हमें, क्योंकि ये a square plus b square का फॉर्मेट तो है, तो two a b means two into two that is minus का फोर या प्लस का फोर एन स्क्वायर हमें इसमें ऐड करना पड़ेगा और इसको हमें इसमें से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ऐसा करने से ये क्या बनेगा, परफेक्ट बनेगा। तो चलिए बात आगे देखते हैं। टेन इनवर्स, अभी भी ऊपर वाले को हाथ नहीं लगाएंगे, four n divide by one, ये फॉर्मेट बन गया देखिए पूरा, that is n square plus two का होल स्क्वायर, और साथ में है आपके सामने माइनस का फोर एन स्क्वायर। इन दोनों में देखिए a square minus b square का फॉर्मूला लग जाएगा। तो अब देखते हैं, देखिए टेन इनवर्स, अब ऊपर वाले को भी लिखेंगे तो ऊपर को पहले खाली छोड़ दीजिए और नीचे आएगा वन प्लस, इसको फैक्टराइजेशन किया तो ये बना n square plus two plus two n और साथ में आएगा n square plus two minus two n, ठीक है। और ऊपर हमें क्या चाहिए, ऊपर इन दोनों का डिफरेंस चाहिए, तो इन दोनों को डिफरेंस करके देखते हैं। देखिए यही आ रहा है क्या, so n square plus two n plus two और साथ में minus n square plus two minus two n, तो बिल्कुल वही है, एन स्क्वायर और टू कट जाएगा और टू एन और टू एन फोर एन और फोर एन दिया गया है आपको, तो ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्मेट। और देखिए हमने लास्ट जो पेपर्स हुए थे उनमें भी डिस्कस किया था, सबसे पहले वन बनाते हैं, फिर इसके फैक्टर करते हैं और इसके फैक्टर करके फिर हम क्या करते हैं, ऊपर वाले को उस फॉर्मेट में लेके आते हैं। अब ये बन जाएगा आपके सामने क्या, tan inverse a minus tan inverse b. So tan inverse a होगा यहाँ पर n square plus two n plus two और साथ में माइनस ये हो जाएगा tan inverse n square minus two n plus two. तो ये हमारे सामने क्या आ जाएगा, रिलेशन आ जाएगा। अब हमें इसमें लिमिट अप्लाई करनी है कहां से कहां तक, एन इक्वल टू वन से इन्फिनिटी तक, ठीक है। सो एन इक्वल टू वन से लेकर इन्फिनिटी तक जब देखिए हम इसमें लिमिट अप्लाई करेंगे तो हमारे सामने कितना आ रहा है, देखिए नॉर्मल जो सीरीज होती है उसमें इन्फिनिटी वाली टर्म हम नहीं पुट करते हैं क्योंकि वो जीरो हो जाती है, क्योंकि डिनोमिनेटर के अंदर रहती है सब जगह पे, ठीक है। लेकिन टेन इनवर्स में उसका इंपैक्ट पड़ता है, तो टेन इनवर्स में आपको पुट करना है ना, हर वैल्यू को पुट करना है। तो वन पुट करेंगे तो देखिए सबसे पहले आएगा हमारे सामने, इसमें काफ़ी सारी चीज वैल्यूज पुट करके देखिए क्योंकि जल्दी से आपको सेम टर्म नहीं दिखाई देगी। वन पुट करेंगे तो आएगा टेन इनवर्स फाइव माइनस, उधर वन पुट करेंगे तो one plus two minus two cut जाएगा, that is tan inverse one, ये पहली टर्म है। ऐसे ही टू पुट किया तो यहाँ पर देखिए आएगा tan inverse four plus eight plus two that is tan inverse ten and minus इधर uh, जब टू पुट करेंगे तो ये आएगा देखिए four minus four cancel out हो जाएगा, that is tan inverse two. साथ में आगे बात करते हैं, नेक्स्ट टर्म पुट करते हैं, that is tan inverse three put करते हैं। थ्री पुट करने से आएगा nine plus six fifteen plus two seventeen और साथ में आएगा माइनस टेन इनवर्स। क्यों देखिए अभी तक कोई भी टर्म सेम नहीं आई है। अब यहाँ पर देखिए थ्री पुट करेंगे तो आएगा nine plus two eleven, eleven minus six that is five. तो यहाँ से टर्म आपकी सेम होना शुरू हो गई है, तो ये टर्म आपकी इसके साथ में कैंसिल आउट हो रही है। एक बार और पुट कीजिए फोर, ताकि थोड़ा सा और बेटर दिखाई देगा आपको, that is tan inverse four put करेंगे तो यहाँ पर आएगा sixteen plus eight that is twenty four plus two twenty six and minus tan inverse. यहाँ पर फोर पुट करेंगे तो देखिए कितना आएगा sixteen minus eight that is eight, eight plus two that is ten. तो देखिए इससे ये भी कट गया। तो ऐसे ये सारी टर्म्स ऐसे आगे वाली टर्म्स ऐसे कटती रहेगी इस तरीके से। तो इनिशियली आपके पास में दो टर्म्स बची है, कौन कौन सी, एक तो है आपके सामने सेकेंड टर्म और एक है आपके साथ में fourth term. First second third fourth, दो टर्म बची है। ऐसे ही लास्ट से आपके पास में सेकंड और फोर्थ टर्म बचेगी जब इसके अंदर आप इन्फिनिटी और इन्फिनिटी माइनस वन पुट करेंगे। लेकिन देखिए जब इन्फिनिटी और इन्फिनिटी माइनस वन इसमें पुट करेंगे तो ये सेकंड और फोर्थ दोनों केस में इसी से आएगा और इसके बाहर प्लस साइन है, that means addition वाली दो टर्म बचेगी और दोनों केस में टेन इनवर्स इन्फिनिटी बचेगा और टेन इनवर्स इन्फिनिटी होता है पाई पाई टू, तो फाइनली आपके पास में रहेगा pi by two plus pi by two and minus tan inverse one minus tan inverse two.
ठीक है ना। ये जो है ये हमारे सामने क्या हो जाएगा, रह जाएगा। चलिए बात करते हैं, तो इस पूरे पार्ट को मिटा देते हैं। अब देखिए ये जो रिलेशन आया है इससे हमें चेक करना है कि हमारे कौन कौन से ऑप्शंस करेक्ट है। तो सबसे पहले जैसे एक ऑप्शन बन रहा है pi pi two plus pi pi two को आप क्या लिख सकते हो, that is pi. Tan inverse one है आपका पाई पाई फोर और साथ में है आपके सामने माइनस टेन इनवर्स टू, तो ये बन जाएगा आपका three pi pi four minus tan inverse two. तो एक ऑप्शन तो आपका ये सही हो जाएगा three pi pi four minus tan inverse two. लेकिन सिर्फ इस पे क्लिक नहीं करना है क्योंकि मल्टीपल करेक्ट ऑप्शन है, तो हमें बाकियों को भी चेक करना है। क्यों? क्यों देखिए इसमें थ्री पाई पाई फोर है, बाकियों में पाई पाई फोर है, तो उसको भी चेक करते हैं कि जब पाई पाई फोर होगा तब क्या होगा। तो पाई पाई फोर कैसे आएगा, तो देखिए इस वाली टर्म को आप क्या करें, एक टर्म को वापस रिप्लेस कर दे, ठीक है, और उसको कैसे रिप्लेस करेंगे कि इसको तो हमने हमें पाई पाई फोर रखना है और बाकी पार्ट को वहां से क्या करना है, हटाना है। तो इसको और इसको एक साथ मिला करके हम क्या लिख सकते हैं दोनों को, ये तो पाई पाई फोर बन जाएगा, pi pi two minus pi pi four, ये पाई पाई फोर, और pi pi two minus tan inverse theta क्या होता है, कॉट इनवर्स थीटा, तो ये बन जाएगा pi pi four plus cot inverse two, ठीक है ना, pi pi four plus cot inverse two. क्यों? क्योंकि pi pi two minus tan inverse theta क्या होता है, कॉट इनवर्स थीटा, और pi pi four plus cot inverse two जो है, ऐसा ऑप्शन आपके पास में कौन सा है, ऑप्शन नंबर फोर। क्लियर है? इसके साथ में देखिए क्या pi pi four plus tan inverse two भी होगा, तो ये नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जब कॉट इनवर्स टू के इक्वल आ रहा है तो टेन इनवर्स टू के इक्वल नहीं आएगा। अब बचा आपके सामने एक ऑप्शन और, that is tan inverse three. और इसमें देखिए या तो आप इसको कन्वर्ट करें, और अगर बाई चांस जैसे आपको इसको कन्वर्ट करने में अगर दिक्कत हो रही है, ठीक है, इसमें क्योंकि फॉर्मूले वगैरह में प्रॉब्लम होती है, तो इस ऑप्शन को आप चेक कर लें क्या ये उसमें से किसी ऑप्शन के इक्वल तो नहीं है। तो इसको आप लिख सकते हो tan inverse one plus two, ठीक है ना, टेन इनवर्स थ्री को क्या लिख सकते हैं, tan inverse one plus two, तो tan inverse A plus B, ठीक है, और tan inverse A plus B को आ, क्योंकि नीचे आपके सामने यहाँ पर कुछ है नहीं, ठीक है, तो आपको नीचे भी इसमें बनाना पड़ेगा, और नीचे जब बनाएंगे तो इसको क्या लिखेंगे, क्योंकि नीचे आपके सामने कुछ नहीं है तो उसको आप लिख सकते हो वन या टू माइनस वन, लेकिन वन हमें पॉजिटिव में चाहिए, सो वन माइनस यहाँ पर कितना आ जाएगा, minus plus one into plus two, तो इस टाइप का कुछ आ रहा है, ठीक है ना, one plus two divide by this. लेकिन इसके पहले फिर आपके सामने क्या है, यहाँ पर माइनस साइन नहीं है, ठीक है, तो आप क्या करें, इसके बाहर एक यहाँ पर माइनस साइन भी लगा दे, ठीक है। अब देखिए अब ये किसके इक्वल आ रहा है, ये इक्वल आ रहा है minus tan inverse one and minus tan inverse two के।
लेकिन देखिए सिर्फ ये इसके इक्विवेलेंट नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि देखिए tan inverse a plus b upon one minus a b को हम ये लिखते हैं, लेकिन ये जनरली इसके इक्वल नहीं होता है। ये तब होता है जब एक्स और वाई दोनों जो आपके पास में होते हैं वो क्या होते हैं, वन से लेस होते हैं। बट यहाँ पर इनकी वैल्यू वन से बड़ी है तो इसके अंदर एक पाई का एडिशन भी होता है। इसका जब फॉर्मूले का आप जनरलाइजेशन देखेंगे तो आप वहां पर देखेंगे पाई का एडिशन भी होता है। तो देखिए pi minus tan inverse one minus tan inverse two, और यही हमारा उधर था, that means आपका ये ऑप्शन भी क्या है, सही है। तो इसके अंदर आपका option number this three pi by four minus this और साथ में pi by four plus cot inverse two, ये जो तीनों ऑप्शन है आपके बिल्कुल क्या है, सही ऑप्शन है। क्लियर है बच्चों? देख लीजिए ध्यान से, कोई भी डाउट हो किसी भी टाइप का, ठीक है, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा डिफरेंशिएशन से रिलेटेड है, ठीक है, और हमें यहाँ पर बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो सबसे पहले तो आ, आपको ये जो कंडीशंस दी गई है, यहाँ से देखिए एफ एक्स वाला जो फंक्शन है वो निकालना होगा, और उसको कैसे निकालते हैं, तो वो वाली जो कंडीशन है उसमें से mod over x minus one को नीचे ले आइए, तो ये बन जाएगा two time f of x minus f of y का modulus divide by mod over x minus one will be less than और इक्वल टू वन। अब देखिए अगर मैं इसमें दोनों साइड लिमिट लगा दूं y tending to x, ठीक है, दोनों साइड पे limit y tending to x, तो ये तो देखिए आपके सामने डिफरेंशिएशन वाला फॉर्मूला है, ठीक है ना, f of x minus f of y divide by x minus y. अगर y x की तरफ जा रहा है तो देखिए इस तरीके से जीरो बाई जीरो फॉर्मेट भी दिखाई दे रहा है, ठीक है, और आप इसमें चाहो तो एल एच रूल का यूज कर सकते हो, बाकी सीधा डिफरेंशिएबिलिटी वाला फॉर्मूला है। तो ये किसके इक्विवेलेंट होगा, ये होगा आपका एफ डैश ऑफ एक्स के, और इस टू को उधर ले जाए, उधर कोई फर्क पड़ेगा नहीं क्योंकि उधर तो कांस्टेंट है, that is one by two. तो यहाँ से देखिए आपको एक नया रिलेशन मिल रहा है, that is f dash x will be equal to less than और equal to one by two. Question में आपको दिया गया है कि f dash x will be greater than और इक्वल टू वन बाई टू, तो दोनों कंडीशंस एक साथ ट्रू कब होगी, जब आपके सामने क्या होगा, एफ डैश एक्स की वैल्यू किसके इक्वल हो जाए, वन बाई टू के इक्वल हो जाए। और एफ डैश एक्स अगर वन बाई टू के इक्वल है तो एफ एक्स किसके इक्वल होगा, एफ एक्स इक्वल टू हो जाएगा आपका x by two plus constant. और क्योंकि देखिए यहाँ पर आपको कांस्टेंट निकालने की वैल्यू नहीं दी गई है, ठीक है, तो that means आपको क्या करना है, आपको इस कांस्टेंट के साथ में ही आपको अपने आप ऑप्शंस को क्या करना है, एनालिसिस करना है। सो चलिए बात करते हैं कि किस तरीके से क्या होगा ऑप्शंस का एनालिसिस। चलिए, सो पहला ऑप्शन है y इक्वल टू एक्स का और इसका एक सॉल्यूशन है। देखिए ध्यान से, एक तो लाइन है आपके सामने y इक्वल टू एक्स और एक लाइन है आपकी इससे कम स्लोप की लाइन, एक सेकेंड, चलिए दोबारा देखते हैं। एक तो है देखिए आपके सामने y इक्वल टू एक्स की लाइन, और दूसरी लाइन है इससे कम स्लोप की लाइन, ठीक है ना। तो चाहे वो कहीं पर भी कट रही है, इसके कम, इससे कम स्लोप की एक लाइन है, तो इससे कम स्लोप की अगर कोई भी लाइन है, चाहे वो कहीं से भी पास करेगी, ठीक है, इससे कम स्लोप की लाइन इसको कहीं ना कहीं पर एक बार जरूर कट करेगी, ठीक है। तो इन दोनों लाइन का जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा वो आपके सामने कितना सो होगा, एक होगा। तो पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ऐसे दूसरी एक क्यूबिक इक्वेशन है, ठीक है, तो चाहे ये लाइन कहीं पर भी होगी, क्यूबिक इक्वेशन का ग्राफ इस तरीके से आएगा जो इसको एक ही बार कट करेगा हमेशा, चाहे लाइन कहीं से भी पास कर रही है। तो आपका जो दूसरा ऑप्शन है वो भी सही होगा। तीसरा ऑप्शन है two y equal to mod x, और मॉड एक्स का ग्राफ देखिए आपके सामने कैसा होता है, ठीक है। मॉड एक्स का ग्राफ आपका यहाँ से पास करेगा, ठीक है, इस बिंदु से, इस पॉइंट से और इस पॉइंट से। तो या तो देखिए ये जो लाइन होगी आपके इस, ये कहीं ना कहीं इसको दो पॉइंट पे कट करेगी, ठीक है, और या फिर आपके सामने क्या होगा, या फिर यहाँ पर ऐसा कुछ होगा कि ये इसको किसी भी पॉइंट पे कट ना करे, ठीक है। तो इसके तीन सॉल्यूशंस आपके सामने कभी नहीं आएंगे, या तो एक आएंगे, या दो आएंगे, या जीरो आएंगे, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और लास्ट ऑप्शन है y square equal to minus x. So y square equal to minus x एक ऐसा पैराबोला है और इसको कोई भी एक लाइन है आपके सामने, ठीक है, तो वो कितने पॉइंट पे कट कर सकती है, तो ये आपके पास में मोर देन वन पॉइंट पे कट कर सकती है, ठीक है, क्योंकि या तो ये इसकी टेंजेंट हो सकती है या ये इसके अंदर आपके सामने इसकी, इसको किसी एक पॉइंट पर आ, आ, दो पॉइंट पे कट कर जाए या टेंजेंट हो जाए, और या हो सकता है नॉन इंटरसेक्टिंग भी हो जाए। लेकिन आपको यहाँ पर बोला गया the curve this may be more than one, ठीक है ना, क्या इसके एक से ज्यादा सॉल्यूशंस हो सकते हैं, तो बिल्कुल हो सकते हैं, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्योंकि इसके अंदर ऐसा नहीं कहा गया कि, कि इसका एग्जैक्टली एक सॉल्यूशन हो गया दो, आपको सिर्फ ये बोला गया क्या इसका एक से ज्यादा सॉल्यूशन पॉसिबल है, तो बिल्कुल पॉसिबल है। जब ये इसको इस तरीके से दो पॉइंट पे कट करके जाएगी तो इसके एक से ज्यादा सॉल्यूशन पॉसिबल है। तो आपका फोर्थ ऑप्शन भी सही हो जाएगा। तो फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ ये सारे ऑप्शंस आपके इसके क्या है, करेक्ट आंसर है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखिए आपको साइन एक्स कॉस एक्स के अंदर और ग्रेटेस्ट इंटीजर का एनालिसिस करना है कि कहाँ पर ये फंक्शन का इंटरवल किस टाइप का रहेगा, कहाँ पर इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस जीरो होंगे और कहाँ पर ज्यादा होंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले तो ग्रेटेस्ट इंटीजर में अगर कोई भी इंटीजर है तो उसको आप बाहर निकाल सकते हो। तो यहाँ से आपको मिलेगा sine x will be equal to one plus greatest integer of sine x, ये बाहर नहीं आएगा, and plus one minus one बाहर आ जाएगा और ग्रेटेस्ट इंटीजर में आ जाएगा माइनस कॉस एक्स तो यहाँ से आपको क्या फंक्शन मिला, एक फंक्शन तो है आपके सामने साइन एक्स माइनस टू और दूसरा फंक्शन है आपके सामने greatest integer of sine x plus greatest integer of minus cos x. ठीक है, इन दोनों का आपको क्या करना है, एनालिसिस करना है। तो अब देखिए इसका एनालिसिस हम, हम सबसे इजी तरीके से कैसे कर सकते हैं अगर हमें इसका ग्राफ पता चल जाए। क्यों? क्योंकि ग्रेटेस्ट भी है, साइन भी है, कॉस भी है। सॉल्यूशन करना ऐसा नहीं कि इम्पॉसिबल है, ठीक है, आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ग्राफिकली आपको बहुत अच्छे से पता चलेगा और हर चीज का एनालिसिस आपके सामने ग्राफिकली, क्योंकि ग्राफ सबके आपको पता है, sine x cos x, greatest लगाने से क्या होता है, ये सारी चीजें। तो हम क्या करते हैं, इनके ग्राफ्स बनाते हैं। तो एक फंक्शन तो है हमारे सामने साइन एक्स माइनस टू, मैं यहाँ पर ऊपर लिख रहा हूँ, इसका ग्राफ बनाएंगे y इक्वल टू, और दूसरा ग्राफ बनाएंगे हम y equal to mod of sine x plus minus cos x का। चलिए बात करते हैं। देखिए साइन एक्स माइनस टू के ग्राफ में तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, उसको बाद में बना लेंगे। मेन है हमारे पास में ग्रेटेस्ट वाला, इसका देखते हैं ग्राफ कैसा होगा। तो इसका ग्राफ बनाने के लिए आप क्या कीजिए, साइन और माइनस कॉस एक्स का रफ डायग्राम बना लीजिए। तो साइन एक्स का रफ डायग्राम ऐसा होगा और माइनस कॉस एक्स का ग्राफ कैसा होगा, रिवर्स हो जाएगा, तो ऊपर से जो शुरू होता है वो आपका इस टाइप का आ जाएगा। क्लियर है? तो ये हमने क्यों बनाया है, एनालिसिस करने के लिए। देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे x इक्वल टू जीरो पर, क्योंकि हमें जो ऑप्शंस दिए गए वो जीरो से टू पाई के बीच में है सारे, ठीक है। और ऐसे फिर लास्ट ऑप्शन का भी हम जीरो से टू पाई में जब एनालिसिस हो जाएगा तो फिर पीरियोडिक फंक्शन है तो ऑल ओवर भी एनालिसिस हो जाएगा। सो जीरो से टू पाई में बात करते हैं। तो x इक्वल टू जीरो पर देखिए साइन की वैल्यू जीरो होगी, इसकी वैल्यू माइनस वन होगी, ठीक है। तो आपका जो ऑल ओवर दोनों का ग्रेटेस्ट इंटीजर का जो सम आएगा ना, वो क्या आएगा, वो माइनस वन आएगा, मीन्स यहाँ पर आएगा। क्लियर है? इसके बाद में देखिए साइन एक्स की जो वैल्यू है जीरो से पाई पाई टू के बीच में बात कर रहा हूँ, है ना, पाई पाई टू पर नहीं, जीरो से पाई पाई टू के बीच में साइन एक्स की वैल्यू तो जीरो से वन के बीच में होगी, तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर तो जीरो होगा, और इसकी वैल्यू होगी माइनस वन से जीरो के बीच में, तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना होगा, माइनस वन होगा। क्लियर है? क्योंकि ये इसका ग्राफ से भी आप देख सकते हो, ये तो होगा माइनस वन से जीरो के बीच और ये होगा जीरो से वन के बीच, तो इसका आंसर तो माइनस वन होगा, उसका आंसर जीरो होगा, तो दोनों का जब सम करेंगे तो हमें यहीं पर एक लाइन मिलेगी इस तरीके से। ये कहां तक चलेगा, पाई पाई टू तक, ठीक है। पाई पाई टू पर क्या होगा, पाई पाई टू पर ये जीरो हो जाएगा और इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, तो सीधा हम ऊपर पहुंच जाएंगे यहाँ पर पाई पाई टू पर। क्लियर है बच्चों? आगे बात करते हैं, पाई पाई टू से लेकर के पाई के बीच में बात करते हैं। पाई पाई टू से पाई के बीच में ये वापस जीरो से वन के बीच में और ये भी वापस जीरो से वन के बीच में, तो दोनों का ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो होगा, तो वापस आपका ग्राफ यहाँ से शुरू होगा और यहाँ तक चलेगा। पाई पे बात करते हैं, पाई के ऊपर देखिए कॉस एक्स की वैल्यू वन होगी और साइन एक्स की वैल्यू जीरो होगी, तो वापस आप वन पे पहुंच जाएंगे।
पाई से थ्री पाई बाई टू के बीच में चलते हैं। पाई पाई से थ्री पाई बाई टू में साइन एक्स की वैल्यू माइनस वन होगी और कॉस एक्स की वैल्यू आपकी वापस क्या आएगी, जीरो आएगी। तो वहां से माइनस वन और यहाँ से जीरो, तो दोनों का सम कितना आएगा, माइनस वन। ठीक है, पाई के ऊपर वैल्यू ऊपर थी तो आपके ओपन सर्कल है, सीधी सी बात है, और थ्री पाई बाई टू तक पहुंच गए। थ्री पाई बाई टू से लेकर के टू पाई के बीच में साइन एक्स वापस कितना आएगा, अच्छा पहले थ्री पाई बाई टू पर बात करते हैं। साइन एक्स की वैल्यू माइनस वन और कॉस एक्स की वैल्यू जीरो, तो यहाँ पर आपको माइनस वन ही मिलेगी, मीन्स यहाँ पर डार्क सर्कल बन जाएगा। थ्री पाई बाई टू से टू पाई में अगेन आपके पास में साइन एक्स की वैल्यू माइनस वन और कॉस एक्स की वैल्यू भी माइनस वन, तो यहाँ से मिलेगा आपको माइनस टू, तो ये चलेगा आपका माइनस टू तक। और इसके बाद में आपके सामने फाइनली क्या बचा, टू पाई पर वैल्यू क्या होगी, तो साइन एक्स से जीरो और कॉस एक्स से माइनस वन, तो यहाँ पर बन जाएगा आपका डार्क सर्कल। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं साइन एक्स माइनस टू का ग्राफ। तो साइन एक्स माइनस टू का ग्राफ जब बनाएंगे तो क्या होगा, आपका जो साइन एक्स का जो ग्राफ है वो टू स्टेप नीचे शिफ्ट हो जाएगा। तो ये जो पहले वैल्यू आपकी वन आ रही थी, अब वो वैल्यू क्या हो जाएगी, वो माइनस वन हो जाएगी। तो यही जो ग्राफ होगा आपका, ये यहाँ से शुरू होकर के और इस तरीके से नीचे आ जाएगा और ये चला जाएगा आपका माइनस थ्री तक। तो ये जो ग्राफ बनेगा वो आपका बनेगा माइनस वन से माइनस थ्री के बीच में। लेकिन ध्यान रखिए आपको अच्छे से बनाना है ताकि आपको हर पॉइंट दिख जाए, ठीक है ना। माइनस वन से लेकर के माइनस थ्री के बीच में। देखिए ग्राफ शुरू कहाँ से होगा, ग्राफ शुरू होगा माइनस टू से, ठीक है। और इस पॉइंट पर यहाँ पर ये मैक्सिमम कहाँ पर जाएगा, पाई पाई टू पर। पाई पाई टू आपका ये वाला पॉइंट है, ठीक है ना, पाई ये वाला पॉइंट है, थ्री पाई पाई टू आपका ये वाला पॉइंट है और टू पाई आपका ये वाला है, ताकि आपको हर चीज पता रहे। तो देखिए माइनस टू से शुरू करेंगे लेकिन इस पॉइंट तक पहुंचेंगे, लेकिन जैसे इस पॉइंट पे पहुंचेंगे तो यहाँ पर डार्क है और इसके पहले ये इसको मिलेगा नहीं। यहाँ से वापस आप नीचे की तरफ जाएंगे, माइनस टू तक आएंगे, माइनस टू से आप वापस नीचे की तरफ जाएंगे, माइनस थ्री तक जाएंगे, और माइनस थ्री से आप वापस घूम करके आएंगे और वो कहाँ तक जाएंगे, वो आएंगे आप माइनस वन तक, और माइनस वन तक आप कहाँ पर चलेंगे, यहाँ पर ऊपर तक चलेंगे। क्लियर है? तो चलिए ये हमने क्या कर दिया, इसका ग्राफ बना लिया। और एक बार हम इसको दोबारा चेक करते हैं और वो कहाँ पर, अच्छा हाँ यहाँ पर हमने गड़बड़ कर दी, ये ऊपर नहीं जाएगा, ये कहाँ तक जाएगा, ये माइनस टू तक ही जाएगा, ठीक है ना, इसी पॉइंट तक रहेगा। तो इसको थोड़ा सा आप यहाँ पर आ, सही कर लें। क्लियर है? क्योंकि माइनस टू ही वैल्यू होगी, वापस घूम करके कहाँ तक आएगा, माइनस टू तक, तो इसी पॉइंट तक आएगा। तो आप ध्यान से देखेंगे तो दोनों ग्राफ कहीं पर भी इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि ऐसा लग रहा है कि इस पॉइंट पे आ रहे हैं, लेकिन इस पॉइंट पर वैल्यू यहाँ पर नहीं, इस पॉइंट पर वैल्यू यहाँ पर ऊपर है, डार्क सर्कल ऊपर है।
ऐसे ही आप आ रहा है यहाँ तो कहीं इंटरसेक्शन देख नहीं रहा, यहाँ वापस लग रहा है, लेकिन यहाँ पर वैल्यू इस पॉइंट पर नहीं है, वो भी आपकी वैल्यू ऊपर है माइनस वन पे। तो जीरो से टू पाई में ये ग्राफ आपके कहीं पर भी इंटरसेक्ट नहीं कर रहे हैं। That means इसका जो सॉल्यूशन होगा आपका जीरो से टू पाई में हर केस में नो सॉल्यूशन होगा, और हर केस में नो सॉल्यूशन जीरो से टू पाई में है। That means आपका ऑल ओवर जो सॉल्यूशन होगा वो भी कैसा रहेगा, नो सॉल्यूशन। तो आपके चारों ऑप्शन सही है, ठीक है ना, किसी भी इंटरवल के अंदर इसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं आएगा। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस। और नेक्स्ट क्वेश्चंस है हमारे इंटीजर टाइप के क्वेश्चंस शुरू हो जाते हैं, और इंटीजर टाइप के जो क्वेश्चंस है उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो चलिए देखते हैं। देखें पहला जो क्वेश्चन है हमारा उसमें क्या है, the number of solution of this equation will be, ठीक है ना, इस इक्वेशन के टोटल नंबर ऑफ सॉल्यूशंस जो होंगे वो कितने होंगे। क्लियर है? तो देखिए मॉडुलस लगा हुआ है, ठीक है, तो हमेशा पॉजिटिव है तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। स्क्वायरिंग कर देते हैं सबसे पहले। स्क्वायरिंग करेंगे तो ये बनेगा sine square theta plus cos square theta, so that is one plus two time sine pi by two x, sine pi by two x cos pi by two x, और उधर भी रूट है तो रूट हमेशा पॉजिटिव होता है तो वो हट जाएगा, लॉग मॉड एक्स का क्यूब और फिर पूरे का मॉड। ध्यान रखिए कहाँ पर मॉड लगा हुआ है कहाँ पर नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, उस पार्ट को आपको वहां से हटाना है। वन से वन कट जाएगा और ये आ जाएगा आपका साइन पाई एक्स, और इक्वल टू के अंदर कितना है, इक्वल टू में है mod over log mod x का होल क्यूब और फिर पूरे का मॉडुलस। क्लियर है? अब हमें क्या करना है, हमें बताना है कि इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस कितने होंगे। तो देखिए एक ट्रिग्नोमेट्री है और दूसरा लॉग है, तो फिर से हमें इसमें ग्राफिकल एनालिसिस करना पड़ेगा। और ग्राफिकल एनालिसिस कैसे करेंगे, अभी अभी देखा था हमने लास्ट क्वेश्चन के अंदर, उसी तरीके से आपको यहाँ करना है। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले बात करें कि लॉग का जो ग्राफ है वो कैसा होगा। क्लियर है? अच्छा, क्वेश्चन के अंदर जब तक लॉग का बेस ना दिया जाए, ठीक है, तो आप लॉग का बेस ई मान के चले। तो हम ये मान के चलते चल रहे हैं कि ये आपके सामने क्या है कि नेचुरल जो लॉग है आपका, ठीक है, जो एल एन है वो है, so that will be L N of e, क्योंकि आईआईटी में जब भी कोई क्वेश्चन आएगा, ठीक है, अगर ई के अलावा कुछ भी बेस होता है तो आपको उसके अंदर बेस आपको दिया जाता है, ठीक है, चाहे वो टेन हो, फाइव हो, फोर हो, टू हो, तो जब तक नहीं दिया जाए एल एन हो लॉग हो, आपको क्या करें उसका बेस ई मान के उसको सॉल्व करें, ठीक है, और एग्जाम में आपको ऐसी जगह पर कोई इस टाइप का कंफ्यूजन नहीं होगा। चलिए लॉग मॉड एक्स का जो ग्राफ बनेगा वो कैसा बनेगा, तो देखिए जब भी एक्स के ऊपर मॉड लग जाता है ना तो इवन फंक्शन बन जाता है, और इवन फंक्शन बन जाता है तो उसका जो ग्राफ होता है वो कुछ इस टाइप से वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक हो जाता है। ये किसका ग्राफ है, लॉग ओवर मॉड एक्स का। क्यूब करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्यूब करने से बस आपके थोड़ा सा स्ट्रेच होगा ग्राफ, ग्राफ की शेप बिल्कुल आपकी वैसी ही रहेगी। और इसके ऊपर वापस मॉडुलस लगाने से आपका जो नीचे वाला ये वाला जो पार्ट है ये आपका ऊपर आ जाएगा यहाँ पर, और ये वाला पार्ट भी आ जाएगा यहाँ पर, तो ये पार्ट यहाँ से हट जाएगा। तो आपको ऑल ओवर कैसा ग्राफ दिखाई देगा, आपको कुछ इस टाइप का ग्राफ दिखाई देगा। यहाँ से शुरू होगा इधर जाएगा, यहाँ से शुरू होगा इधर जाएगा। और ये जो पॉइंट है हमारे पास में ये है वन, और ये पॉइंट कितना है माइनस वन। अब बात करते हैं साइन पाई एक्स का ग्राफ, और साइन पाई एक्स का ग्राफ कैसा होगा देखो, साइन पाई एक्स का ग्राफ क्योंकि इसका जो पीरियड है वो जीरो से टू है, तो जीरो से टू है that means ये वन के ऊपर आपके सामने आ, कितना होगा, आ, पाई बनेगा, और टू पर ये टू पाई बनेगा। तो वन पर ये पाई बनेगा मीन्स वापस जीरो से जब चलेगा तो वन पर आएगा तो यहाँ पर घूम करके इसी पॉइंट पे आ जाएगा, तो आपका जो ग्राफ होगा वो कुछ इस टाइप का रहेगा। फिर आपका वन से टू में ग्राफ चला जाएगा नीचे, ठीक है। और इसके बाद में इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है टू से थ्री में ये ग्राफ ऊपर जाएगा, और टू से थ्री में ये ग्राफ ऊपर जाएगा तो ये वापस इसको कट करेगा या नहीं करेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि ई की वैल्यू 2.7 होती है तो ये टू से थ्री है, ठीक है। तो देखिए जो आपके पास में सिमेट्रिक पॉइंट होगा वो बिल्कुल टू से थ्री के बीच में होगा, और टू से थ्री के बीच में होगा that means जो ई जो होगा ना वो आपका कहीं यहाँ पर होगा, और ई यहाँ पर होगा मीन्स यहाँ पर जाकर के ई, ई वाले ग्राफ की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, वन होगी, और ई वाले की वैल्यू यहाँ जाकर के वन होगी। तो एक्चुअली आपके सामने ये वाला जो इधर वाला जो ग्राफ है ये यहाँ से पास ना करके ये आपका कुछ इस तरीके से पास करेगा, यहाँ से जब शुरू होगा तो इस पॉइंट से होते हुए जाएगा। लेकिन देखिए थ्री पर इसकी वैल्यू वन होगी तो ये कंफर्म है कि थ्री के बाद में ये इसको कट नहीं करेगा। ऐसे ही इधर बनाएंगे, इधर आएगा तो ये घूम करके सबसे पहले आपके पास में यहाँ पर आएगा, ठीक है ना। साइन वाला जो ग्राफ है नीचे से घूम के इस टाइप से इधर आ गया, माइनस वन पर आकर के ये इसको मिल गया, ठीक है। इसके बाद में इसका जो ग्राफ होगा, ठीक है, क्योंकि साइन एक्स का ग्राफ इधर से आपके सामने इस तरीके से निकलेगा। अब इसका ग्राफ ऊपर जाएगा और ऊपर जाकर के ये इसको दोबारा कट करेगा या नहीं करेगा, ठीक है ना, आ, ये किस चीज पे आपका डिपेंड करेगा। तो अगर हम देखें तो माइनस वन के बाद में माइनस टू और इसके बाद में ये कहाँ तक जाएगा, ये जाएगा आपके सामने माइनस ई तक, ठीक है, क्यों माइनस टू के बाद में आएगा आपका माइनस ई वाला पॉइंट, ठीक है। तो नीचे से ये यहाँ पर घूम करके आ गया और अब ये जब ऊपर जाएगा ग्राफ, ठीक है, तो ये आपका कुछ इस तरीके से रहेगा कि यहाँ से शुरू होगा, और क्योंकि इसके ऊपर आपके सामने मॉडुलस नहीं लगा हुआ है, ठीक है ना, साइन पाई एक्स है तो साइन का जैसी ग्राफ की शेप रहती है बिल्कुल वैसी की वैसी ही यहाँ पर रहेगी। क्लियर है? और वैसी की वैसी शेप रहेगी। तो इसको जब आप यहाँ से शुरू करेंगे तो माइनस टू पर इसकी वैल्यू क्योंकि आ, कितनी रहेगी, माइनस टू पर इसकी वैल्यू वन होगी और ई वाला जो ग्राफ है वो अभी भी आपका नीचे रहेगा, ठीक है। तो इसको एक बार आप यहाँ पर रखें, ठीक है, इसको बाद में बनाते हैं, पहले इसकी शेप बना दे ये, तो इसके बाद में तो ये नीचे चला जाएगा, तो आगे तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है? लेकिन जो लॉग वाला जो ग्राफ होगा वो ई वाला पॉइंट यहाँ पर है, मीन्स यहाँ पर जाकर के वन होगा, तो वो इस पॉइंट से पास करेगा और इस पॉइंट से पास करेगा, मीन्स वो कुछ इस तरीके से यहाँ से जाएगा। क्लियर है? और इस तरीके से जब जाएगा, मीन्स शेप ऐसी नहीं रहेगी उसकी, शेप कुछ इस टाइप की रहेगी ऊपर की तरफ। एक सेकेंड, ठीक है, यहाँ से ऐसे शुरू होते हुए मीन्स इस टाइप से जाएगा, लेकिन ये वापस आपका इस ग्राफ को कट करेगा। देखिए इस पॉइंट पर कट करेगा, यहाँ कट कर रहा है, आ, इस पॉइंट पे कट कर रहा है, यहाँ कट कर रहा है और इधर कट कर रहा है और इधर कट कर रहा है। तो टोटली आपको कितने पॉइंट पे कट करेगा, टोटल आपको छह पॉइंट पे कट कर रहा है अगर इसका बेस ई है तो। अगर इसका बेस टेन हो जाएगा तो इसका आंसर चेंज हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन तब है जब इसका बेस क्या हो, लॉग का ई होगा। टेन होगा तो फिर हम वापस इसमें ज्यादा सॉल्यूशन होंगे। फिर जैसे अभी हमने थ्री तक एनालिसिस किया दोनों साइड, फिर हमें टेन तक उसका एनालिसिस करना पड़ेगा और उसके करस्पॉन्डिंग फिर इसका आंसर आएगा। क्लियर है? तो ध्यान से देख लीजिए और इसका आंसर होगा आपका सिक्स। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है, सिक्स है। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि सी कोई भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर है और इसकी आपको मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है और जो z है आपका वो मॉड z equal to one पे लाई कर रहा है, तो लेमडा स्क्वायर माइनस फाइव की वैल्यू क्या होगी। तो चलिए उसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले इस मॉड z equal to one ये एक सर्कल है जिसकी रेडियस वन हो, तो इसके ऊपर अगर कोई भी पॉइंट लेना हो तो हम क्या लेंगे, cos theta comma cos theta comma sine theta, क्योंकि रेडियस वन है तो वन कॉस, वैसे r cos theta r sine theta होता है, बट ये हो जाएगा कॉस थीटा साइन थीटा। और जो पॉइंट होता है वही जेड होता है आपका, दैट मीन्स ये है cos theta plus iota sine theta. तो जब इसमें पुट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा आपका z cube, that is e to the power iota theta लिख ले इसको, क्योंकि रेडियस वन है तो थोड़ा सा आपके सामने सिंपल हो जाएगा, e to the power iota three theta minus e to the power iota theta and plus two का modulus. E to the power iota theta कितना होगा, cos three theta plus iota sine three theta. तो इसमें इसका रियल पार्ट लिख रहा हूं क्योंकि मेरे को मॉडुलस चाहिए, minus cos theta and plus two का होल स्क्वायर, ये इसका रियल पार्ट है, प्लस इसका इमेजिनरी पार्ट होगा आपका sine theta sine three theta and minus sine three theta का होल स्क्वायर, ठीक है। ये इसका क्या हो जाएगा, ये इसका मॉडुलस हो जाएगा, लेकिन इसका रूट भी होता है तो हम इसको एक बार क्या लिख देते हैं, मॉड जेड का, आ, ये एफ जेड जो भी है हमारे पास में, एफ ऑफ जेड का मॉडुलस का स्क्वायर आ जाएगा। क्लियर है, that will be equal to this. और इसकी वैल्यू हमें आ, क्या दी गई है क्वेश्चन के अंदर, ठीक है, कि इसकी वैल्यू लैम्डा है, तो लैम्डा स्क्वायर की वैल्यू आएगी हमारी यहाँ से जो भी होगी, लेकिन इसकी मैक्सिमम वैल्यू आएगी कितनी वो अभी हमें निकालनी है। सो चलिए बात करते हैं, इसको ओपन करते हैं तो यहाँ से आएगा देखिए कॉस स्क्वायर थ्री थीटा, थोड़ा ध्यान से कीजिएगा, cos square three theta plus cos square theta plus four minus two cos three theta cos theta, साथ में आएगा आपके पास में माइनस का फोर कॉस थीटा, और साथ में आएगा आपके सामने माइनस फोर कॉस थीटा के बाद में एक टर्म आएगी आपके सामने जब टू कॉस थ्री थीटा के साथ मल्टीप्लाई होगा, सो प्लस का फोर कॉस थ्री थीटा, फिर वहां से आएगा आपके सामने sine square three theta, sine square three theta plus sine square theta, ये साइन थीटा है यहाँ पर, ठीक है ना, that will be sine theta and minus का two time sine three theta sine theta, ठीक है ना। थोड़ा सा एक्सप्रेशन बड़ा है लेकिन अभी सिंप्लीफाई हो जाएगा अगले स्टेप में, तो यहाँ तक आप एक बार इसको देख सकते हैं। अब बात करते हैं, देखिए यहाँ पर क्या क्या चीजें आपके सामने सिंप्लीफाई हो रही है। देखिए cos square three theta plus sine square three theta ये वन हो जाएगा, ऐसे ही cos square theta plus sine square theta ये भी वन हो जाएगा, सो दैट इज टू. Four आपको पहले से दिया हुआ है, सो दैट इज फोर. इसमें देखिए फॉर्मूला लग जाएगा, इसमें और इसमें एक साथ माइनस टू कॉमन लेंगे तो cos A cos B plus sine A sine B, तो ये होगा cos A minus B, so cos three theta minus theta that is cos two theta, और साथ में आपके सामने क्या टर्म बची, माइनस फोर कॉस थीटा, और साथ में एक टर्म बचेगी आपके सामने plus four cos three theta. तो ये पूरी की पूरी सीरीज किसमें आ गई, देखिए कॉस में आ गई। अब हम इसकी क्या कर सकते हैं, मैक्सिमम वैल्यू निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, सो चलिए बात करते हैं। वन प्लस वन प्लस फोर कितना हो जाएगा, सिक्स, ठीक है। आगे है आपके सामने minus two cos two theta, इसमें कॉस टू थीटा वाला फॉर्मूला लगा दे और कॉस थीटा को सी ले ले थोड़ी देर के लिए, तो ये हो जाएगा two C square minus one, C क्या है, कॉस थीटा की वैल्यू, ठीक है। So two C square minus one minus four C, ठीक है ना, माइनस फोर सी, और साथ में फोर कॉस थ्री थीटा का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये आएगा फोर कॉस थ्री थीटा का फॉर्मूला होता है four cos cube theta minus three cos theta. इसको सिंप्लीफाई करते हैं, देखते हैं कितना आ रहा है। सो नेक्स्ट स्टेप में आएगा आपके सामने six plus two that is eight, साथ में आएगा माइनस का फोर सी स्क्वायर और एक आपके सामने यहाँ पर भी आएगा, चलिए एक बार उसको लिख लें फिर ऐड कर देंगे, minus four C square plus two हमने ऐड कर दिया, माइनस का फोर सी और साथ में यहाँ से आएगा आपके सामने four into four sixteen C square और साथ में आएगा four into three that is minus का ट्वेल्व सी। तो फाइनली देखिए पूरे में से फोर कॉमन आ रहा है, सिक्सटीन सी क्यूब है ना, फोर कॉमन आ जाएगा तो आपके सामने आएगा फोर सी क्यूब, इसके साथ में सी स्क्वायर आएगा सिर्फ माइनस का सी स्क्वायर और साथ में आएगा माइनस का सिक्सटीन में से कॉमन लेंगे तो माइनस का फोर सी एंड प्लस का टू, ठीक है ना। ये हमारे सामने पूरा का पूरा हमारा एक्सप्रेशन आ गया है। अब हमें इसकी क्या करनी है, हमें इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है। ये लैम्डा है, इस लैम्डा की हमें क्या करनी है, मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है। तो देखते हैं कितनी आएगी। ये तो हमने क्या किया, इसका मॉडुलस को निकाला है, सिंप्लीफाई किया है, ठीक है। अब बात करते हैं, ये जो एक्सप्रेशन है four into four time C cube minus C square minus four C and plus two, इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी। तो देखिए ये क्यूबिक है कॉस के अंदर, ठीक है ना, और क्यूबिक की वैल्यू मिनिमम मैक्सिमम कैसे निकालेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे और देखेंगे कि ये कहाँ इंक्रीजिंग है कहाँ डिक्रीजिंग है। तो सिर्फ इस वाले पार्ट को मैं एक फंक्शन लेकर के अगर डिफ्रेंशिएट करूं तो मेरे को मिलेगा देखिए twelve C square minus two C and minus four, इसमें से टू कॉमन आ जाएगा तो ये बनेगा six C square minus C minus two. तो देखिए आपको क्या मिल रहा है, आपको एक फैक्टर तो मिलेगा थ्री सी माइनस टू और एक सी, क्योंकि हमने टू कॉमन लिया तो फोर बचेगा, सो सी माइनस वन। एक बार मल्टीप्लाई करें, थ्री इंटू सॉरी यहाँ पर भी टू सी है, six C square minus three C plus four C, तो ये माइनस और ये प्लस, तो ऐसा कुछ आपको सामने आएगा। तो यहाँ से आपको सी की दो वैल्यूज मिलेगी, एक माइनस वन बाई टू और दूसरी मिलेगी टू बाई थ्री, इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव इधर पॉजिटिव, ठीक है ना। मीन्स इस इंटरवल के अंदर ये एक्सप्रेशन आपका पॉजिटिव नेगेटिव रहेगा। तो मैक्सिमा कब आता है, जब आपके सामने पॉजिटिव से नेगेटिव में कन्वर्ट होती है। तो या तो आपके सामने जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो इस पॉइंट पर आएगी, और या हो सकता है कि आपके सामने माइनस वन और वन पे आ जाए, तो बट माइनस वन और वन पे जब आप चेक करेंगे तो इससे कम आएगी, तो जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी वो आपकी माइनस वन बाई टू पर आएगी। लेकिन आपको चेक तीनों पॉइंट पे करना है, तो माइनस वन बाई टू पे इस फंक्शन की वैल्यू कितनी आ रही है, that will be lambda square, और इसमें जब आप minus one by two put करें तो आपके सामने आएगा फोर, इसको सिंप्लीफाई किया तो ये आएगा वन बाई टू, जब माइनस वन बाई टू पुट करेंगे तो माइनस वन बाई टू, यहाँ पुट करेंगे माइनस सी स्क्वायर, तो क्योंकि minus one by two put किया हमने, so that will be minus one by four, साथ में यहाँ माइनस वन बाई टू पुट करेंगे तो two plus two that will be four. तो आपके सामने जो टोटल क्वांटिटी आएगी वो आएगी माइनस टू यहाँ से इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा minus one and plus sixteen. So lambda square की जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, थर्टीन आ रही है। और आपसे पूछा क्या गया है, लैम्डा स्क्वायर माइनस फाइव, तो उसकी वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, एट हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन का जो आपका आंसर होगा वो कितना होगा, एट होगा। सो चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। और क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका डेफिनेट इंटीग्रेशन से और ग्रेटेस्ट इंटीजर दोनों का कॉम्बिनेशन। तो फिर से देखिए बात करते हैं। देखिए जीरो से हंड्रेड पाई के बीच में आपको इसको इंटीग्रेट करना है और इसका इंटीग्रेशन आपको इस फॉर्मेट में दिया गया है, तो पी की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए देखने में थोड़ा सा डरावना क्वेश्चन है लेकिन बहुत सिंपल क्वेश्चन है। किस तरीके से करेंगे, देखिए जीरो पर कॉट इनवर्स एक्स जो होता है वो कितना होता है आपका पाई पाई टू होता है, और टेन इनवर्स एक्स जो होता है वो जीरो होता है। और इसके बाद में इसका ग्राफ के थ्रू या अगर आप सीधा भी अगर बात करें तो जीरो के बाद में कॉट इनवर्स एक्स की वैल्यू तो डिक्रीज होगी और टेन इनवर्स एक्स की वैल्यू इंक्रीज होगी। तो पाई पाई टू पर कॉट इनवर्स एक्स आपका कितना होगा, वो वन पॉइंट समथिंग होगा, और वन पॉइंट समथिंग पर जब आप इसकी बात करेंगे जीरो पर, ठीक है, तो ये जब तक कोट वन तक नहीं जाएगा, क्योंकि कोट वन पर इसकी वैल्यू वन होगी, तो तब तक ये वन पॉइंट समथिंग ही रहेगा। और वहां पर इसके ग्रेटेस्ट इंटीजर की हम बात करेंगे तो वो आएगा one into D x. Clear है? फिर कोट वन से लेकर के आप चाहे आगे कहीं तक भी जाएं, ये वैल्यू वन से कम हो जाएगी ग्रेटेस्ट इंटीजर में, और ये जब वन से कम हो जाएगी तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर हो जाएगा आपका जीरो। ऐसे ही आपको टेन इनवर्स वाले में करना है। टेन इनवर्स जीरो पर जीरो होता है तो ये तब तक वन नहीं होगा जब तक आप टेन वन तक नहीं जाएंगे, और टेन वन पे जाकर के ये वन होगा तो तब तक तो ये जीरो रहेगा, और जैसे ही टेन वन हो जाएगा, ठीक है, इससे लेकर के चाहे आप ऊपर कहीं तक चले जाएं, लास्ट तक चले जाएं, क्योंकि इसकी maximum value pi by two तक जा सकती है, तब तक ये वन पॉइंट समथिंग ही रहेगा और उसके ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो देखिए ये जो क्वेश्चन था एक्चुअली वो आपका ये क्वेश्चन है। अब देखिए उसको आपको देख के डर लग रहा था, बट अब आपको ये क्वेश्चन बहुत सिंपल लग रहा होगा। और ये हमने कैसे निकाला, इसकी जो रेंज होती है कॉट इनवर्स एक्स, जो आप जब भी एक्स पॉजिटिव होता है या साइन टेन कोई भी इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक हो, अगर उसके अंदर का आर्ग्यूमेंट पॉजिटिव होता है तो उसकी रेंज जीरो से पाई बाई टू होती है। कॉट इनवर्स डिक्रीज होगा और टेन इनवर्स इंक्रीज होगा। कब तक इंक्रीज होगा, जब तक वन ना हो जाए। कॉट इनवर्स एक्स वन होगा कॉट वन पे, टेन इनवर्स एक्स आपका कहां पर होगा, टेन वन पे। क्लियर है? चलिए इसका इंटीग्रेशन की बात करेंगे तो ये आएगा एक्स, एक्स में जब लिमिट पुट करेंगे तो ये आएगा कॉट वन माइनस जीरो, ये तो जीरो ही हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, इसका भी एक्स होगा लेकिन ये आ जाएगा आपका hundred pi minus tan one, ठीक है ना। इंटीग्रेशन वन एक्स होगा, एक्स में जब लिमिट पुट करोगे तो ये आ जाएगा। तो फाइनली आपका आंसर होगा हंड्रेड पाई। इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे, कोट वन को लिखा वन अपॉन टेन वन, तो ये बन जाएगा one minus tan square one divide by tan one.
इसको ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर दिया ताकि एक फॉर्मूला बन जाए। और इस फॉर्मूले को जब हम देखेंगे तो ये कितना आ रहा है देखिए, ये होगा हंड्रेड पाई प्लस ऊपर जो टू है वो रहेगा और नीचे ये बनेगा two tan theta upon one minus tan square theta, that is tan two theta, that means tan two बन जाएगा। और टेन टू को जब ऊपर लेके आएंगे तो आपके पास में आएगा hundred pi plus two time cot two. और आपका जो आंसर है वो देखिए इसी फॉर्मेट में दिया गया है और दोनों जगह पर पी दिया हुआ है। अगर पी और क्यू लिखा हुआ होता तो फिर भी चलो कुछ कंफ्यूजन होता, दोनों जगह पर पी था और हमारा भी दोनों जगह पर सेम नंबर आया, that means P की वैल्यू कितनी हो जाए, वो हो जाएगी टू हो जाएगी। तो हमारा जो इस क्वेश्चन का आंसर होगा वो कितना होगा, टू होगा। चलिए आगे बात करते हैं, आगे और एनालिसिस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर देखिए अगेन आपको आ, दो एक्सप्रेशंस दिए गए हैं और इस एक्सप्रेशन की जो मिनिमम वैल्यू है वो p by Q है और हमें उसकी क्या करनी है, मिनिमम वैल्यू निकालनी है। सो, कैसे निकाले, क्योंकि उसमें दो वेरिएबल है। तो सबसे पहले आप क्या करें, यहाँ से उसको सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट करें और फिर उसका एनालिसिस देखें। तो y की जगह पुट करें माइनस वन अपॉन एक्स, तो आपका जो एक्सप्रेशन है वो कुछ ऐसा बन जाएगा four minus x square plus, देखिए y की जगह पर जब पुट करेंगे माइनस वन बाई एक्स, तो एलसीएम लेने के बाद में x ऊपर आ जाएगा, एक x आपका इधर आ जाएगा नाइन के साथ में और यहाँ पर वन हो जाएगा, ठीक है ना। कैसे, क्योंकि यहाँ पर जब माइनस वन बाई पुट करेंगे तो ये बनेगा nine minus one upon x square और इसमें जब आप एलसीएम लेंगे तो एक्स स्क्वायर यहाँ पर आएगा और साथ में ऊपर चला जाएगा और कुछ ऐसा फॉर्मेट बन जाएगा। अब यहाँ पर आप एक्स स्क्वायर को टी मान लीजिए, ठीक है, और देखते ही देखिए कितना आएगा। तो ये बनेगा देखिए फोर, एलसीएम ले लीजिए, nine t minus one plus nine t, x square को टी माना हमने, और डिवाइड बाई नाइन टी के साथ में four minus x square multiply होगा, so four minus t and whole divide by four minus t into nine t minus one. आगे देखिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं और इसको सिंप्लीफाई करके देखते हैं कि कितना आ रहा है। तो ऊपर से आएगा देखिए nine into four, there will be thirty six t और साथ में आएगा आपके सामने माइनस फोर। सो यहाँ पर लिखते हैं देखिए thirty six t, nine into four minus four, यहाँ से आएगा आपके पास में अगेन थर्टी सिक्स टी और साथ में कितना आएगा माइनस का नाइन टी स्क्वायर।
divide by, क्योंकि बीच में प्लस साइन है सो माइनस का नाइन टी स्क्वायर आएगा। नीचे कितना आ रहा है आपके पास, nine into four there will be thirty six t, four into minus one that is minus four, और साथ में minus t into nine t that is minus nine t square, और साथ में आएगा प्लस का टी। अब देखिए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में ज्यादातर टर्म सेम है, बस एक टर्म थोड़ी सी चेंज हो रही है, और वो क्या है, वो टी वाली term. Minus nine t square वहां पर भी है, माइनस फोर वहां पर भी है, नीचे है थर्टी सेवन और ऊपर है सेवेंटी टू। तो एक काम करते हैं, ऊपर जो सेवेंटी टू है उसको लिख देते हैं thirty seven plus thirty five. तो, तो जो थर्टी सेवन वाले के साथ में ये जो पेयर रहेगा तो वो पार्ट तो आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि वहां पर वो कितना हो जाएगा आपके सामने, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम हो जाएगा। और साथ में जो थर्टी फाइव टी ऊपर बच जाएंगे वो डिवाइड बाय नीचे जो है आपके सामने thirty six t, thirty seven t minus nine t square and minus four, ये वाला पार्ट आपका क्या हो जाएगा, रह जाएगा। क्लियर है। अब देखिए हम इसकी मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू बहुत आराम से निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे देखिए, एक्स स्क्वायर को टी माना था हमने, ध्यान रखिए, अभी पुट कर देंगे उसकी वैल्यू। तो देखिए टी से डिवाइड कर दीजिए पहले तो उसको, तो वो बन जाएगा one plus thirty five divide by t से डिवाइड करेंगे तो ये बनेगा थर्टी सेवन, और उसमें से माइनस साइन कॉमन ले लीजिए, और ये बनेगा आपके सामने नाइन टी, टी को हमने एक्स स्क्वायर माना था, और प्लस वो बन जाएगा फोर डिवाइड बाई टी, उसके अंदर नीचे आ जाएगा एक्स स्क्वायर। तो ये आपका फाइनली एक्सप्रेशन आ गया जो जिसको आपको मिनिमम वैल्यू निकालनी है। ठीक है, अब देखिए ये मिनिमम कब होगा, जब ये मैक्सिमम होगा। जब डिनोमिनेटर मैक्सिमम कब होगा, क्योंकि इसमें से इसको घटा रहे हैं हम, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, तो जब ये टर्म मिनिमम होगी, ठीक है, तो ये ऑल ओवर एक्सप्रेशन आपका क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा। और इसकी मिनिमम वैल्यू हम कैसे निकाल सकते हैं, arithmetic mean will be greater than और इक्वल टू ज्योमेट्रिक मीन। तो इसमें देखिए जब हम ये आइडेंटिटी लगाएंगे तो हमें यहाँ से मिलेगा nine x square plus four by x square by two, तो टू को इधर मल्टीप्लाई कर दिया into nine x square into four by x square. तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू मिल रही है वो कितनी आ रही है, थर्टी सिक्स सिक्स होता है, तो दैट विल बी ट्वेल्व। तो जब ये ट्वेल्व होगा तो ये ऑल ओवर क्वांटिटी क्या होगी आपकी, मिनिमम होगी। तो आपका जो मिनिमम वैल्यू आएगा इसका वो कितना आएगा, one upon thirty five divide by thirty seven minus twelve, so that is thirty five by twenty five, so that is seven by five. और इसको और आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपको ये मिल जाएगा five plus seven that is twelve divide by five.
आपसे पूछा गया है कि ये p बाई क्यू के फॉर्मेट में है तो p माइनस क्यू कितना होगा, तो यहाँ पर p माइनस क्यू की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी, सेवन आ जाएगी। क्लियर है? तो ये था आपका इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन, इसका आंसर। मिनिमम मैक्सिमम पूछा गया था, ठीक है। तो पहले हमने एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई किया एक वेरिएबल में, जब एक वेरिएबल में आ गया फाइनली तो हमने दिमाग लगाया कि कैसे हम इसकी मिनिमम वैल्यू निकाल सकते हैं। चलिए बात करते हैं आज के पेपर का हमारा लास्ट क्वेश्चन, और वो किस चीज से रिलेटेड है। तो लास्ट क्वेश्चन है हमारा, अगेन हमें एक एक्सप्रेशन दिया गया है और इसके अंदर पूछा गया है कि नंबर ऑफ पॉसिबल ट्रिपलेट्स कितने होंगे एक्स वाई जेड। तो देखिए जब भी ज्यादा वेरिएबल हो और एक ही इक्वेशन हो ना, तो हमेशा ये ध्यान रखिए कि आपको कुछ अलग ही सोचना पड़ेगा। यहाँ पर एक्सपोनेंट है, ठीक है, पावर में वेरिएबल है, ठीक है। तो सबसे जो Best तरीका, जब भी बहुत ज़्यादा वेरिएबल्स होते हैं तो अर्थमेटिक मीन और ज्योमेट्रिक मीन वाली कंडीशन से ही हम देखते हैं। तो अगेन हम इन तीनों नंबर्स पर ए एम जी एम अगर लगाएं तो देखिए कितना आएगा। अगर मैं इसको ए नाम दे दूं, इसको बी नाम दे दूं, इसको सी नाम दे दूं, तो A plus B plus C divide by three will be greater than और इक्वल टू ए बी सी का क्यूब रूट। तो क्यूब रूट से क्या कर दीजिए, इधर क्यूब कर दीजिए। A plus B plus C को आपको कितना दे रखा है, वन दे रखा है, तो ये बन जाएगा आपका वन डिवाइड बाई थ्री का क्यूब, और इधर आ जाएगा इन तीनों का प्रोडक्ट। इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए nine into nine into nine that is nine cube, और साथ में आएगा आपके सामने ट्वेंटी सेवन की पावर। देखिए x square y square z square, ये एक एक बार आएगा, x square plus y square plus z square plus x वाली टर्म दो बार है, वाई वाली टर्म भी दो बार है और जेड वाली टर्म भी दो बार है, तो हमारे सामने ये एक्सप्रेशन बन जाएगा। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, इसके बाद में हमें इसको फर्दर आगे सॉल्व करना है। तो फिर से देखिए जब सॉल्व करेंगे तो ये तो नाइन क्यूब ही रहेगा, लेकिन ये जो ट्वेंटी सेवन है, ठीक है, इसकी जो पावर है उसको हम क्या कर सकते हैं, उसको हम ऐसे लिख सकते हैं x माइनस वन का, x प्लस वन का whole square plus y plus one का whole square plus z plus one का होल स्क्वायर। ऐसा क्यों लिख रहे हैं, ताकि हमें पता चले कि ये एक्सप्रेशन कब पॉजिटिव होगा कब नेगेटिव होगा, क्योंकि परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स पॉजिटिव होती है और हमें ऐसी टर्म दी गई है, लेकिन इसमें प्लस थ्री भी आएगा जो हमें नहीं दिया गया है क्वेश्चन में, तो हम साथ में इसमें से क्या कर देंगे, माइनस थ्री कर देंगे। क्लियर है? अब वापस इस पूरे एक्सप्रेशन को टी मानते हैं और फिर दोबारा देखते हैं। तो ये देखिए कितना आएगा, सबसे पहले वन अपॉन थ्री क्यूब, इसको प्राइम नंबर में कन्वर्ट कर दीजिए, नाइन क्यूब को भी इधर ले आइए, तो ये बन जाएगा थ्री की power six will be greater than और equal to twenty seven to the power, इसको हमने टी माना दैट इज टी, और ट्वेंटी सेवन की पावर माइनस थ्री इसको नीचे लाएंगे तो थ्री का पावर थ्री का क्यूब होता है और उसकी पावर थ्री, तो ये भी बन जाएगा थ्री की पावर नाइन, तो इससे ये भी क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो फाइनली आपके सामने आएगा ट्वेंटी सेवन की power t will be less than और इक्वल टू वन। अब ये लेस देन और इक्वल टू वन कब होगा? आ, जब आप वन को क्या लिख सकते हो, ट्वेंटी सेवन के पावर जीरो, तो जब t will be less than और इक्वल टू जीरो। और t की वैल्यू देखिए लेस देन जीरो तो हो नहीं सकती, क्योंकि t हमने कौन से एक्सप्रेशन को माना था, इस एक्सप्रेशन को। ये एक परफेक्ट स्क्वायर एक्सप्रेशन है, क्योंकि माइनस थ्री को तो देखिए हम नीचे ले आए थे, t सिर्फ हमने इसी को ही माना था, तो इसकी वैल्यू नेगेटिव तो कभी हो नहीं सकती, तो नेगेटिव नहीं हो सकती है, दैट मीन्स ये क्या होगा, ये वन के जीरो के इक्वल होगा, और ये क्वांटिटी जीरो के इक्वल सिर्फ एक ही केस में होगी, जब x भी हमारा माइनस वन हो, y भी माइनस वन हो और z भी कैसा हो, माइनस वन हो। सो, इस तरीके से हम देख सकते हैं कि सिर्फ एक पॉसिबल ट्रिपलेट होगा minus one comma minus one comma minus one. तो इसका जो आंसर होगा हमारा वो कितना आ जाएगा, वो वन आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जब भी ज्यादा वेरिएबल्स आ जाते हैं किसी भी क्वेश्चन के अंदर, ठीक है, तो उसका आपको इसी तरीके से एनालिसिस करना होगा, उसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू निकालते हुए, क्योंकि वहीं से आपके उसके अंदर कोई ना कोई एक ऐसी कंडीशन बनेगी जहां से आपका क्वेश्चन क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है? तो ये हमने हमारा जो मेजर टेस्ट था, ठीक है, उसका पूरा सॉल्यूशन अच्छे से डिस्कस किया है, ठीक है। फिर भी अगर आप में से किसी भी बच्चे को, किसी भी स्टूडेंट को कोई भी अगर डाउट आता है किसी भी टाइप का, ठीक है, तो आप डाउट क्लास में आ सकते हैं और आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। Okay, thank you very much.